हेलो बच्चों, के हालचाल, सबसे आप सबका स्वागत है तो आप सबके यूट्यूब चैनल में। तो आज की वीडियो में मैं आपको प्रोवाइड करा रहा हूँ Class 10 Maths का CBSE official sample paper का पूरा एक कंप्लीट सॉल्यूशन, जिसमें मैंने हर एक क्वेश्चन को एक्सप्लेनेशन के साथ सॉल्व किया है, जिससे आप हर एक क्वेश्चन को इजीली समझ पाओगे और अपने पूरे PAPER को पूरा ध्यान से कर पाओगे। तो इस करके सारे क्वेश्चन को आप पूरा ध्यान से समझिए और ध्यान से खुद भी सेल्फ प्रैक्टिस कीजिए। तो स्टार्ट करेंगे वीडियो।
नंबर वन देखिए, if two positive integer a and b are written as a बराबर x cube y square, b बराबर x y cube, where x and y are prime number, then the result obtained by dividing the product of positive integer by the LCM a comma b is. अगर हम यहाँ पर क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पर आपको निकालना है कि जब हम इन दो नंबर्स का प्रोडक्ट करेंगे और इन दो नंबर्स के प्रोडक्ट को अगर मैं LCM of a comma b से अगर डिवाइड करूँगा तो मेरा आंसर क्या आएगा। बट अगर हम ध्यान से देखें तो आपको एक रिलेशन पता है, the product of two number is equal to LCM of a comma b multiply by HCF of a comma b. अगर मैं ये चीज़ मल्टीप्लाई तो वहाँ जाके डिवाइड, तो HCF of a comma b is equal to a multiply by b upon LCM of a comma b. तो आपको यहाँ पर प्रोडक्ट करने की जरूरत नहीं है, ना कि एलसीएम निकालने की जरूरत है, डायरेक्ट आप एचसीएफ निकाल सकते हो, बिकॉज एचसीएफ इस टर्म के बराबर होता है और आपको ये चीज़ निकालनी है तो मतलब एचसीएफ आपको निकालना है इन दो नंबर्स का। तो यहाँ पर आपको ए गिवन है एक्स क्यूब वाई स्क्वायर और बी आपको गिवन है एक्स वाई क्यूब, और एचसीएफ क्या होता है, the highest common factor a comma b का। तो यहाँ पर अगर आप देखा जाए तो एक्स क्यूब और एक्स में से हाईएस्ट कॉमन कितना है, एक्स आ रहा है, और वाई स्क्वायर और वाई क्यूब में से हाईएस्ट कॉमन फैक्टर कितना आ रहा है, वाई स्क्वायर आ रहा है। तो मतलब इनका जो रिजल्ट आएगा वो क्या आएगा, एक्स वाई स्क्वायर आएगा। बिकॉज यहाँ पर आपको ये चीज़ निकालने की जरूरत नहीं थी, आपको बताया कि ये किसके बराबर होता है, एचसीएफ के बराबर होता है। तो मतलब एचसीएफ आपने निकाल दिया तो यही हमारा आंसर होगा। और अगर हम ऑप्शन में टैली करें तो ऑप्शन नंबर बी। तो ये हो गया हमारा इस क्वेश्चन का solution. Question number two, the given linear polynomial y is equal to f x has. यहाँ पर आपको एक ग्राफ दे रखा है और एक लाइन आपकी क्या कर रही है, इंटरसेक्ट कर रही है एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस पे। एक्स एक्सिस को कट करिए थ्री कोमा जीरो और वाई एक्सिस पे कट करिए जीरो कोमा फोर। मैंने यहाँ पर आपको डायरेक्टली बोला गया कि वो एक हमारा लीनियर पॉलिनोमियल है। लीनियर मतलब जिसके जीरोस क्या होंगे, एक ही होंगे, और वो आपका सिर्फ एक्स एक्सिस पे ही कट करेगा, बेशक वो वाई एक्सिस पे कट कर रहा है, बट हम सिर्फ ये देखते हैं कि वो लाइन आपके एक्स एक्सिस पे कितने पॉइंट्स पे कट कर रही है। तो वो आपका एक पॉइंट पे कट कर रही है थ्री कोमा जीरो। तो यहाँ पर वही आपको बता रहा है कि इसके कितने जीरोज होंगे और उसके जीरोस की वैल्यू क्या होगी। और अगर हम ध्यान से देखें तो आपका एक ही जीरो होगा और उसकी वैल्यू क्या होगी, थ्री होगी। तो अगर हम ऑप्शन में टैली करें तो यहाँ पर आप ध्यान से देख सकते हो कि one zero and zero four wrong answer, one zero zero three, तो इसका आंसर क्या बन गया, ऑप्शन नंबर बी, बिकॉज वो आपका एक्स एक्सिस पे कट कर रहा है और एक ही जीरोज होगा, because it is a linear polynomial, और लीनियर पॉलिनोमियल के सिर्फ एक ही जीरोज होते हैं, क्वाड्रेटिक के दो होते हैं, तो इस करके इसका आंसर क्या बन गया, option number B. Question number third, the given pair of linear equation is non intersecting, which of the following statement is true.
आपको पता है कि तीन टाइप के ग्राफ होते हैं, एक होते हैं हमारे इंटरसेक्टिंग लाइन, एक होते हैं हमारे नो सोल्यूशन पैरेलल लाइन, और एक होते हैं हमारे कोइंसिडेंट लाइंस, मतलब जो एक के ऊपर एक होल लाइन हो। तो यहाँ पर आपको दे रखे हैं दो नॉन इंटरसेक्टिंग लाइन है, मतलब ये आपस में कभी मीट नहीं करेंगी, तो मतलब दे आर पैरेलल लाइन। और आपको पता है कि पैरेलल लाइन के लिए क्या होता है, पहले दो का रेशियो बराबर होगा और C one by C two is not equal to होगा। तो अगर हम ऑप्शन में देखें तो option number B, because A one by A two और बी वन बी टू का रेशियो बराबर हो सकता है, but C one by C two बराबर नहीं होगा। और ये आपकी कंडीशन किसकी होती है, पैरेलल लाइन की। तो इस करके पैरेलल लाइन उन्होंने डायरेक्टली लिखा हुआ, इस करके उन्होंने इसको क्या बोल दिया, non intersecting line. Non intersecting line मतलब जो कभी भी आपस में मीट ना करे। तो जिस करके इन्होंने एक वर्ड को थोड़ा घुमा फिरा के कर दिया है जिससे बच्चा कंफ्यूज हो जाए, बट आपको यहाँ पर कंफ्यूज नहीं होना। तो यहाँ पर आपने ध्यान से देखना है, क्योंकि बच्चे अक्सर यहाँ पर क्या समझेंगे, इंटरसेक्टिंग लाइन का ऑप्शन मार्क करके आ जाएंगे, तो जिस करके उनका आंसर गलत हो जाएगा। तो इसलिए आपने ऑप्शन में ध्यान से देखना है कि इसका आंसर फाइनल क्या है। तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर थर्ड का सोल्यूशन। क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, write the nature of the roots of the quadratic equation nine x square minus six x minus two बराबर जीरो। यहाँ पर आपको इक्वेशन दे रखी है nine x square minus six x minus two बराबर जीरो। अगर मैं इसको जनरल इक्वेशन से रिलेट करूँ, a x square plus b x plus c बराबर जीरो, तो हमारा ए हमारा कितना आ गया, नाइन आ गया, बी आपका आ गया माइनस सिक्स और सी आ गया आपका माइनस ऑफ टू। तो सबसे पहले हम डी फाइंड आउट करेंगे। डी बराबर होता है b square minus four a c. B की वैल्यू आपको दे रखी है माइनस सिक्स का square minus four into nine into minus of two, six का स्क्वायर कितना हुआ thirty six, minus minus plus four nine जा थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स टू जा सेवेंटी टू। तो यहाँ पर आपका बन गया एट वन जीरो एट। और अगर आप ध्यान से देखोगे तो डी की वैल्यू क्या आ रही है, ग्रेटर देन जीरो आ रही है। तो ग्रेटर देन जीरो में मतलब उसके रूट्स क्या होते हैं, रियल होते हैं एंड डिस्टिंक्ट होते हैं। डिस्टिंक्ट मतलब डिफरेंट रूट्स होंगे, बराबर नहीं होंगे। तो अगर हम ऑप्शन में टैली करें कि इसका ऑप्शन क्या आ रहा है, तो यहाँ पर आप ध्यान से देख सकते हो तो आंसर निकला रियल एंड डिस्टिंक्ट रूट्स। तो यहाँ पर अगर देखोगे तो टू डिस्टिंक्ट रियल रूट्स। तो ये हो गया हमारा option number C question number four का सोल्यूशन। क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए, आपको दो एपी दे रखे हैं, same common difference. The first term of one of this is minus one and that of the other is minus eight, then the difference between their four term is. अगर आप यहाँ पर क्वेश्चन को ध्यान से समझो तो यहाँ पर आपको दो एपी दे रखे हैं जिसके कॉमन डिफरेंस क्या दे रखे हैं, सेम दे रखे हैं। सपोज मैंने यहाँ पर मान लिया कि दो आपके एपी दे रखी है, ए एन और A dash N. First term आपकी दे रखी है ए वन मतलब माइनस वन, और सेकंड एपी का आपको फर्स्ट टर्म दे रखा है माइनस एट। आपको निकालना है दोनों के फोर टर्म का डिफरेंस। आपको पता है कि हम यहाँ पर फॉर्मूला कौन सा यूज़ करेंगे, ए एन बराबर है a plus n minus one d. अगर हम फर्स्ट टर्म की बात करें ए फोर, तो ये आपका क्या लिखा जाएगा, a plus three d one, क्योंकि a one plus three d one, क्योंकि इस ए पी का हमने फर्स्ट टर्म क्या माना हुआ है, ए वन माना हुआ है। तो यहाँ पर हमारा ए वन कितना है, माइनस वन, और यहाँ पर आपका क्या बन गया, थ्री डी। अगर हम ए डैश फोर की बात करें तो यहाँ पर हम लिखोगे a dash one plus three d one dash, और ए वन डैश आपको कितना दे रखा है, minus eight plus three d. अब अगर आप ध्यान से देखो तो दोनों का आपको क्या निकालना है, डिफरेंस निकालना है। तो यहाँ पर आप लिखोगे a four minus a dash four बराबर है minus one plus three d minus of minus eight plus three d.
तो minus one plus three d minus minus plus eight minus of three d, ये चीज़ कैंसिल आउट, तो एट में से वन गए तो आपका कितना आ गया, सेवन आ गया। तो अगर हम ऑप्शन में देखें तो ऑप्शन नंबर सी, बिकॉज हमारा आंसर कितना आ रहा है सेवन, तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव का solution. Question number six, find the ratio in which the line segment joining two comma minus three and five comma six is divided by x axis is. तो यहाँ पर आपको एक लाइन सेगमेंट दे रखी है ए बी, जिसके कोऑर्डिनेट्स आपको दे रखे हैं two comma minus three and five comma six और it is divided by x axis. तो यहाँ पर आपको क्या निकालना है, इसका रेशियो फाइंड आउट करना है। आपको पता है कि अगर एक्स एक्सिस से डिवाइड करें तो उसके कोऑर्डिनेट्स क्या होंगे, एक्स कॉमा जीरो होंगे, बिकॉज वाई तो आपका लाइन नहीं करेगा। तो अगर आप ध्यान से देखें तो ये आपका एक्स वन है, ये आपका वाई वन है, ये एक्स टू, ये वाई टू, ये आपका रेशियो क्या होगा एम वन एम टू, और ये आपका बन गया कैपिटल एक्स और ये कैपिटल वाई। तो यहाँ पर हम कौन सा फॉर्मूला यूज़ करेंगे, सेक्शन फॉर्मूला, बिकॉज यहाँ पर आपका वाई ऑलरेडी जीरो है, तो जीरो की हेल्प से हम यहाँ पर रेशियो इजीली फाइंड आउट कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमारा फॉर्मूला बनेगा y is equal to y two m one plus y one m two whole divided by m one plus m two. Capital Y आपको दे रखा है जीरो, वाई टू यहाँ पर आपको दे रखा है सिक्स, एम वन आपको दे रखा है के प्लस वाई वन आपको दे रखा है माइनस थ्री, एम टू आपको गिवन है one whole divided by k plus one. ये टर्म वहाँ जाके zero, zero is equal to six k minus three, minus three वहाँ जाके प्लस, तो के आपका कितना आ गया three by six, that is equal to one by two. तो अगर हम यहाँ पर रेशो की बात करें तो, तो यहाँ पर आपने लेट किया था के रेशो वन और आपका आंसर कितना है one ratio one by two ratio one, तो आंसर क्या बन गया वन रेशो टू। तो ये हो गया हमारा आंसर। ऑप्शन में टैली करें तो हमारा ऑप्शन क्या होगा, option number A, because one ratio two is a final answer. तो ये हो गया हमारा इस क्वेश्चन का सोल्यूशन। क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए, if x comma y is five unit from the origin तो how many such point lie in the third quadrant. यहाँ पर आपको एक पॉइंट दे रखा है ए, जिसके कोऑर्डिनेट्स आपको दे रखे हैं एक्स कॉमा वाई, और ओरिजिन से इसकी डिस्टेंस कितना है फाइव यूनिट। तो यहाँ पर आपको वो कह रहा है कि कितने पॉइंट्स लाई करेंगे थर्ड क्वाड्रेंट में। तो सबसे पहले हम एक डिस्टेंस फॉर्मूला से एक रिलेशन कंसिडर करेंगे। तो अगर हम यहाँ पर ध्यान से देखें तो यहाँ पर हमारा डिस्टेंस फॉर्मूला क्या होगा, under root x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर। एक्स टू आपको कितना गिवन है जीरो, जीरो माइनस एक्स का whole square plus y two आपको कितना है जीरो माइनस वाई का होल स्क्वायर। ए बी आपको डिस्टेंस कितना गिवन है फाइव, फाइव बराबर है x square plus y square. Squaring both side करेंगे तो आपका आंसर कितना आ गया twenty five is equal to x square plus y square. और अगर आप ध्यान से देखो तो यहाँ पर आपका एक रिलेशन आ रहा है x square plus y square zero twenty five. अब यहाँ पर हम डिफरेंट डिफरेंट अगर एक्स की वैल्यू पुटअप करें तो वाई की वैल्यू भी क्या आएगी, डिफरेंट आएगी। तो दैट मीन्स हमारे इनफाइनाइट पॉइंट्स हो सकते हैं थर्ड क्वाड्रेंट में, बिकॉज यहाँ पर आपका x square plus y square zero twenty five है। एक्स की वैल्यू आप जितनी डालोगे वाई की वैल्यू उतनी निकलती जाएगी डिफरेंट। तो देयरफॉर यहाँ पर हमारा आंसर क्या आएगा, इनफाइनाइट मैनी सोल्यूशन। तो अगर हम ऑप्शन में बात करें तो ऑप्शन नंबर डी। तो ये हो गया हमारा इस क्वेश्चन का सोल्यूशन। क्वेश्चन नंबर एट देखिए, in triangle A B C D E parallel A B, if A B बराबर है ए, डी ई बराबर है एक्स, बी ई आपको बी और ई सी आपको गिवन है सी, तो express x in term of A B and C.
अगर आप यहाँ पर ध्यान से देखें तो यहाँ पर आपको लाइंस दे रखे पैरेलल, डी पैरेलल ए बी, और यहाँ पर आपको ए बी आपको गिवन है ए, डी आपको गिवन है एक्स, बी आपको गिवन है बी, ई सी आपको गिवन है सी, और यहाँ पर आपको एक्स की वैल्यू निकालनी है in term of A B C. अब यहाँ पर बच्चा सोच रहा होगा कि सर अगर साइज अगर पैरेलल है तो यहाँ पर हम बीपीटी थ्योरम लगा सकते हैं, बट बीपीटी थ्योरम लगाने से आपका ए डी और डी सी आ जाएगा, बट इसका हमें कोई यूज़ नहीं करना। तो यहाँ पर हम सिमिलरिटी ऑफ ट्रायंगल की क्राइटेरिया को यूज़ करते हुए दो ट्रायंगल को क्या करेंगे, सिमिलर करेंगे। बिकॉज यहाँ पर आपको लाइंस क्या दे रखे हैं, पैरेलल दे रखे हैं, और लाइंस अगर पैरेलल दे रखे हैं तो ये दो एंगल्स क्या होंगे, बराबर होंगे बिकॉज कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल्स, और ये दो एंगल क्या होंगे, कॉमन होंगे। बिकॉज अगर हम यहाँ पर ध्यान से देखें तो in triangle D C E and triangle A C B, D A C B और डी सी ई, तो एंगल डी सी ई बराबर होगा एंगल ए सी बी के कॉमन, एंगल डी ई सी बराबर होगा एंगल ए बी सी के कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल, बिकॉज लाइंस क्या है पैरेलल। और इन दो क्राइटेरिया से हमने क्या कर दिया, इन दो ट्रायंगल को क्या कर दिया, सिमिलर कर दिया बाय यूजिंग ए। और आपको पता है कि जब दो ट्रायंगल सिमिलर हो जाए तो साइज क्या हो जाएंगे, प्रोपोर्शन। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं सी ई अपॉन सी बी बराबर होगा E D upon A B. अब सी ई आपको कितना गिवन है, सी, बट बी सी तो आपका पूरा है, तो वो कैसे मिला होगा, बी प्लस सी से बराबर है। ई डी आपका कितना है, एक्स, और ए बी कितना है हमारा, ए। ए यहाँ डिवाइड है, वहाँ जाके मल्टीप्लाई, तो एक्स वैल्यू कितनी बनेगी, A C upon B plus C. तो ये आपका आंसर आ गया in term of A B C. और अगर हम ऑप्शन में टैली करें कि आंसर हमारा क्या है, A C upon B plus C, A C upon B plus C, तो ये हो गया हमारा इस क्वेश्चन का solution. Question number 9, if O is the centre of circle and the chord P Q make an angle of 50 degree with the tangent P R at the point of contact P, find the angle made by the chord at the centre. अगर हम यहाँ पर ध्यान से फिगर समझे तो यहाँ पर आपको क्या दे रखा है, एंगल आर पी क्यू आपको गिवन है 50 डिग्री और आपको एंगल निकालना है एक्स, बिकॉज उसने बोला कि जो कोड का जो एंगल बन रहा है एट द सेंटर वो आपको फाइंड आउट करना है। तो यहाँ पर आपको गिवन है R P Q is equal to 50 degree और यहाँ पर आपको एंगल फाइंड आउट करना है P O Q, that is X आपको फाइंड आउट करना है। आपको बताया कि I at the point of contact ये पूरा एंगल आपका कितना होगा, 90 डिग्री होगा। तो यहाँ पर आप लिखोगे angle R P O is equal to 90 degree, because at the point of contact और सेंटर से और टेंजेंट पे कितना एंगल बनता है, 90 डिग्री बनता है। तो ये आपने ऑलरेडी 9 क्लास में स्टडी कर रखा है सर्कल चैप्टर में। अब ये एंगल आप इजीली फाइंड आउट कर सकते हो, बिकॉज अगर पूरा एंगल 90 डिग्री है और ये आपका 50 डिग्री है तो ये आपका कितना होगा, 40 डिग्री होगा। तो यहाँ पर आप लिखोगे ओ पी क्यू कैसे बना होगा, जब मैं आर पी ओ में से एंगल आर पी क्यू को माइनस करूँगा तो यहाँ पर आप लिखोगे 90 minus 50 that is equal to 40 degree. अगर ये आपका 40 डिग्री है तो ये भी आपका कितना होगा, 40 डिग्री होगा, बिकॉज ओ पी और ओ क्यू हमारे क्या है, रेडियाई ऑफ द सर्कल।
और अगर रेडियाई अगर इक्वल हैं तो अपोजिट एंगल्स भी क्या होंगे, बराबर होंगे। तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं एंगल ओ पी क्यू बराबर है angle O Q P, because angle opposite equal side of triangles are equal. तो ये भी 40 आ गया, ये भी 40 आ गया, तो अब ये निकालना ईजी हो गया बिकॉज एंगल सम प्रॉपर्टी। तो यहाँ पर आप लिखोगे in triangle P O Q X plus 40 plus 40 is equal to 180 degree. तो x is equal to 180 minus 80, तो एक्स आपका कितना आ गया, 100 डिग्री आ गया। और यही आपको एंगल फाइंड आउट करना था। तो अगर हम ऑप्शन में मार्क करें तो, तो हमारा ऑप्शन क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी। तो ये हो गया हमारा इस क्वेश्चन का solution. Question number 10, quadrilateral P Q R S is drawn to circumscribe a circle. If P Q बराबर है 12, क्यू आर बराबर है 15, आर एस बराबर है 14, find the length of S P. यहाँ पर आपको एक पी क्यू आर एस क्या दे रखा है, क्वाड्रिलेटरल दे रखा है और उसके अंदर क्या है, सर्कमस्क्राइब है सर्कल। पी क्यू यहाँ पर आपको गिवन है 12, क्यू आर आपको गिवन है 15, आर एस आपको गिवन है 14, आपको एस पी फाइंड आउट करना है। अब यहाँ पर हम कंसेप्ट यूज़ करेंगे टेंजेंट का, बिकॉज आपको पता है कि अगर हम एक्सटर्नल पॉइंट से अगर दो टेंजेंट ड्रॉ करें एक सर्कल पे तो उनकी लेंथ क्या होगी, बराबर होगी। अब यहाँ पर आपको बता दूँ कि एक्सटर्नल पॉइंट्स क्या हैं, ये हैं पी क्यू आर एस। वो हमारा क्या सेंटर है, तो ओ पी हमारा क्या है कि एक लेंथ होगी। तो इसके अगर एक्सटर्नल पॉइंट्स अगर देखे जाए तो ए डी और ए पी का डिस्टेंस क्या होगा, बराबर होगा, बिकॉज इस पॉइंट से दो टेंजेंट ड्रॉ की जा रही है सर्कल पर तो दोनों की लेंथ क्या होगी, बराबर होगी। तो ए पी बराबर हो गया पी डी के। तो ऐसी रूल के अकॉर्डिंग अगर क्यू हमारा एक्सटर्नल पॉइंट है तो ए क्यू और बी क्यू भी क्या होंगे, बराबर होंगे। तो हमने ए क्यू को ए पी के साइड में लिखना है। तो यहाँ पर आप लिखोगे ए क्यू बराबर है बी क्यू के। तो सिमिलरली आर बी किसके बराबर होगा, सी आर के, और एस सी किसके बराबर होगा, एस डी के। तो ये आपने चार कंडीशन निकाल दी according to theorem, because the length of the tangent drawn from external point to a circle are equal in length. तो वो हमने कंसेप्ट लगा दिया। अब इन चारों को हम क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर आप लिखोगे add first, second, third and fourth. तो यहाँ पर आपका बन गया A P plus A Q plus C R plus S C is equal to P D plus B Q plus B R plus D S. A P और ए क्यू हमारा क्या बन गया, पी क्यू, ये हमारा बन गया एस आर बराबर है पी डी और डी एस हमारा बन गया पी एस, और ये हमारा बन गया क्यू आर। पी क्यू आपको गिवन है 12, एस आर आपको गिवन है 14, पी एस आपको फाइंड आउट करना है और क्यू आर आपको गिवन है 15। 15 या प्लस है वहाँ जाके माइनस, तो 12 प्लस 14 माइनस 15 बराबर है पी एस। से 15 गए माइनस वन, तो 12 minus one is equal to P S. तो पी एस आपका कितना आ गया, 11 सेंटीमीटर। तो अगर हम ऑप्शन में टैली करें तो ऑप्शन नंबर डी। तो ये हो गया हमारा इस क्वेश्चन का सोल्यूशन। क्वेश्चन नंबर 11 देखिए, गिवन दैट साइन थीटा आपको दे रखा है ए अपॉन बी, आपको फाइंड आउट करना है कॉस थीटा। यहाँ पर आपको साइन थीटा दे रखा है ए अपॉन बी और आपको कॉस थीटा फाइंड आउट करना है। तो यहाँ पर हम ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो के कंसेप्ट को यूज़ करेंगे। सपोज आपको एक राइट एंगल ट्रायंगल दे रखा है ए बी सी और हमने हॉरिजॉन्टली मान लिया कि हमारा थीटा एंगल है, तो इसके अकॉर्डिंग हमारा क्या होगा, परपेंडिकुलर ये होगा हमारा बेस और ये होगा हमारा हाइपोटेन्यूज। आपको बताया कि साइन थीटा क्या होता है, पी बाई एच, और यहाँ पर आपको ऑलरेडी वैल्यू दे रखे है ए अपॉन बी। तो अगर हम इन दोनों को कंपेयर करें तो परपेंडिकुलर हमारा क्या बन गया ए के, और हाइपोटेन्यूज आपका क्या बन गया बी के, और के हमारा क्या है सम कांस्टेंट। तो यहाँ पर हम पाइथागोरस थ्योरम से सबसे पहले बेस की वैल्यू को फाइंड आउट करेंगे। तो आपको पता है कि पाइथागोरस थ्योरम क्या होती है, P square plus B square equal to S का स्क्वायर। तो परपेंडिकुलर आपको नहीं गिवन, तो यहाँ पर हम पी की वैल्यू डालेंगे तो ए के का होल स्क्वायर प्लस बेस आपको नहीं गिवन, तो यहाँ पर हम लिखेंगे बी के का होल स्क्वायर। तो बी का square is equal to B square K square minus A square K square. तो के स्क्वायर कॉमन आ रहा है तो अंदर आपका क्या बचा, B square minus A square. तो ये स्क्वायर है तो वहाँ जाके रूट, तो बी की वैल्यू क्या बन गई, K under root B square minus A square. अब बेस भी पता चल गया तो आपको पता है कि कॉस थीटा क्या होता है, बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज। तो बेस की वैल्यू डालेंगे K under root B square minus A square और एच की वैल्यू आपकी बी के, तो के से के कैंसिल आउट, तो आपका आंसर क्या बन गया, B square minus A square upon B. तो अगर हम ऑप्शन में देखें तो under root B square minus A square by B. तो ये हो गया हमारे इस क्वेश्चन का सोल्यूशन। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखिए, यहाँ पर आपको दे रखा है sec plus tan A multiply by one minus sine A किसके बराबर होगा। यहाँ पर आपको दे रखा है sec plus tan A multiply one minus sine A की वैल्यू क्या होगी। आपको बताया कि जब भी अगर आपके रैंडमली ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो हो तो हम सबको किस में कन्वर्ट करते हैं, साइन बाय कॉस में। तो सेक को लिख सकते हैं वन बाय कॉस, टेन को लिख सकते हैं sine by cos multiply by one minus sine A. दोनों का बेस सेम है तो यहाँ पर आ गया कॉस ए, ऊपर आ गया आपका one plus sine A multiply by one minus sine A. One plus sine A को वन माइनस साइन ए से मल्टीप्लाई करेंगे तो A square minus B square का फॉर्मूला लग गया, whole divided by cos A. आपको पता है कि sine square theta plus cos square theta का सम कितना होगा, वन होगा। यहाँ पर आपको दे रखा है one minus sine square A, तो साइन स्क्वायर को वहाँ अगर मूव करेंगे तो हमारा पैटर्न क्या बन गया, cos square theta is equal to one minus sine square theta. तो मैं इसकी जगह ये वैल्यू पुटअप कर सकता हूँ, तो यहाँ पर आपका बनेगा cos square A upon cos A. ऊपर दो कॉस है नीचे एक है तो एक कैंसिल आउट, तो हमारा फाइनल आंसर क्या बन गया कॉस ए। और अगर हम ऑप्शन में देखें तो ऑप्शन नंबर डी, तो ये हो गया हमारा इस क्वेश्चन का सोल्यूशन। क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखिए, a pole six metre height cast a shadow two root three metre long on the ground, the sun elevation is. को एक पोल दे रखा है जिसकी हाइट दे रखी है आपको सिक्स मीटर और वो शेडो बना रहा है two root three metre on the ground. तो यहाँ पर आपको सन की एलिवेशन फाइंड आउट करना है, मतलब थीटा आपको फाइंड आउट करना है। अगर आप ध्यान से देखो तो ये अगर थीटा है तो ये आपका क्या होगा, परपेंडिकुलर, यह होगा आपका बेस।
और अगर हम ध्यान से देखें तो पी बाई बी हमारा क्या होता है, टेन थीटा होता है, बिकॉज पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले। और अगर आपको पी और बी गिवन हो तो हम डायरेक्टली यूज़ कर सकते हैं टेन थीटा। परपेंडिकुलर आपको गिवन है सिक्स, बेस आपको गिवन है टू रूट थ्री, बराबर है टेन थीटा के। टू वन जा टू, टू थ्री जा सिक्स, तो three by root three is equal to tan theta. अगर आप ध्यान से देखो तो नीचे आपका रूट है तो हम क्या करेंगे, रेशनलाइज, तो रूट थ्री अपॉन थ्री आ गया, थ्री से थ्री कैंसिल आउट, बराबर है टेन थीटा। आपको पता है कि टेन थीटा की वैल्यू रूट थ्री कब होगी, टेन सिक्सटी पे, तो tan theta is equal to tan sixty degree. और अगर हम एंगल को कंपेयर करें तो आपका थीटा कितना आ गया, सिक्सटी डिग्री। तो ये हो गया हमारा इस क्वेश्चन का सोल्यूशन। और अगर हम ऑप्शन में देखें तो option number A. Question number fourteen देखिए, if the perimeter and the area of the circle are numerically equal the radius of the circle is. Question number fourteen में वो कह रहा है कि अगर एरिया ऑफ सर्कल अगर न्यूमेरिकली इक्वल हो जाए पेरीमीटर ऑफ सर्कल के, पेरीमीटर मतलब सर्कमफ्रेंस, तो रेडियस क्या होगा। आपको पता है कि एरिया ऑफ सर्कल क्या होता है, pi r square, perimeter of circle क्या होता है, two pi r. Two pi r को मूव करेंगे लेफ्ट हैंड साइड तो आपका बनेगा pi r square minus of two pi r is equal to zero. दोनों में आपका क्या कॉमन आ रहा है, पाई आर, तो अंदर आपका क्या बच गया, r minus two. Either pi r zero हो सकता है और आर माइनस टू जीरो हो सकता है। रेडियस कभी भी जीरो नहीं होती, तो मतलब आर की वैल्यू क्या बन गई, टू बन गई। मतलब अगर हम न्यूमेरिकली अगर देखा जाए तो पेरीमीटर ऑफ सर्कल और एरिया ऑफ सर्कल को बराबर रखें तो रेडियस कितना आएगा, टू सेंटीमीटर आएगा। और अगर हम ऑप्शन में देखें तो ऑप्शन नंबर ए, तो ये हो गया हमारे इस क्वेश्चन का सोल्यूशन। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन देखिए, it is propose to build a single circular park equal in area to the sum of area of two circular park of diameter sixteen and twelve metre in locality. The radius of the new park is. तो यहाँ पर आपको क्वेश्चन कह रहा है कि एक न्यू जो सर्कुलर पार्क है उसका जो एरिया है वो दो सर्कुलर पार्क के एरिया के सम के बराबर है। तो यहाँ पर आपको नए सर्कुलर पार्क के रेडियस को फाइंड आउट करना है। तो आपका सपोज आपने मान लिया नए सर्कुलर रेडियस को आर, तो ये आपका क्या होगा, पाई आर स्क्वायर. अगर ए वन आपका एक सर्कुलर पार्क का एरिया है तो उसके रेडियस क्या होगी, आर वन, तो यहाँ पर हमने ले लिया पाई आर वन का स्क्वायर और यहाँ पर आपने लेट कर लिया पाई are to का स्क्वायर। एरिया वन का जो आपको डायमीटर गिवन है वो आपको गिवन है सिक्सटीन मीटर और डी टू यहाँ पर आपको गिवन है ट्वेल्व मीटर। अगर डायमीटर अगर सिक्सटीन है तो रेडियस कितनी होगी, वो हमारी एट मीटर होगी और are to हमारा कितना हो गया, सिक्स मीटर होगा। यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखो तो पाई आपका कॉमन आ रहा है तो is equal to R one का स्क्वायर प्लस are to का स्क्वायर, पाई से पाई कैंसिल आउट, तो आर का square is equal to R one की वैल्यू कितनी है, एट, तो एट का square sixty four plus thirty six that is equal to hundred metre. यहाँ स्क्वायर है तो वहाँ जाके रूट, तो आर आपका कितना आ गया, टेन मीटर। तो मतलब जो आपका नया सर्कुलर पार्क होगा जिसकी रेडियस कितनी होगी, टेन मीटर होगी। और अगर हम डायमीटर की बात करें तो वो कितना होगा, ट्वेंटी मीटर होगा। बट यहाँ पर आपको सिर्फ रेडियस फाइंड आउट करनी थी, तो अगर हम ऑप्शन देखें तो ऑप्शन नंबर ए ऑप्शन। तो ये हो गया हमारा इस क्वेश्चन का solution. Question number 16, there is a green square board of side 2 a unit circumscribing a red circle. Jaydev is asked to keep a dot on the above said board. Find the probability that the keep the dot on the green region is. यहाँ पर आपको क्वेश्चन क्या कह रहा है, एक आपका ग्रीन बोर्ड है स्क्वायर की फॉर्म में जिसकी लेंथ आपको कितनी दे रखी है, टू ए मीटर, और, और उसके बीच में क्या है, एक रेड कलर का सर्कल है। तो जयदेव क्या करता है, डॉट मार्क करता है जहाँ पर आपका सर्कल नहीं बन रहा उस रीजन में। तो वो कह रहा है कि उसकी प्रोबेबिलिटी क्या होगी। तो यहाँ पर आपका फॉर्मूला क्या होता है प्रोबेबिलिटी का, number of outcome divide by total number of outcome. But यहाँ पर आपको वो रीजन का एरिया निकालना है, तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, probability of dot is equal to area under the region, under the dot region upon total area. और अगर आप ध्यान से देखो तो ये रीजन का एरिया कैसे निकालोगे, जब मैं पूरे स्क्वायर के एरिया में से सर्कल के एरिया को माइनस करूंगा तभी तो इसका एरिया का रीजन आएगा। तो यहाँ पर आप लिखोगे area of square minus area of circle whole divided by area of square, क्योंकि टोटल एरिया तो एरिया ऑफ स्क्वायर ही है जिसके अंदर ये चीज़ भी कंसिडर की जा रही है। तो एरिया ऑफ स्क्वायर क्या होगा, यहाँ पर आपको साइड कितनी रखी है, टू ए, तो आपको पता है कि टू ए का होल स्क्वायर माइनस यहाँ पर आपको क्या होगा पाई आर स्क्वायर, और रेडियस आपको क्या दे रखा है ए का स्क्वायर अपॉन टू ए का होल स्क्वायर। तो यहाँ पर आपको बन गया four a square minus pi a square upon four a square. A square आपका कॉमन आ रहा है तो अंदर आपका क्या बचा, four minus pi upon four a square. A square से ए स्क्वायर कैंसिल आउट, तो आंसर कितना आ गया four minus pi upon four. और अगर हम ऑप्शन में देखें तो ऑप्शन नंबर बी। तो ये हो गया हमारा इस क्वेश्चन का सोल्यूशन। क्वेश्चन नंबर 17 देखिए, दो कार्ड ऑफ हार्ट एंड चार card of spade are missing from a pack of 52 card. तो what is the probability getting a black card from the remaining pack. यहाँ पर आपको क्वेश्चन कह रहा है कि दो कार्ड आपके हार्ट के मिसिंग है और चार कार्ड आपके स्पेड के मिसिंग है, और यहाँ पर आपको प्रोबेबिलिटी निकालनी है ब्लैक कार्ड की जब आपके रिमेनिंग कार्ड बच जाएं। तो आपको पता है कि टोटल कार्ड्स कितने होते हैं, 52। यहाँ पर आपके टोटल कार्ड्स कितने मिसिंग है, चार प्लस दो छः, तो मतलब अब रिमेनिंग कार्ड कितने बचे, 52 minus six that is equal to 46। अब स्पेड होते हैं हमारे ब्लैक कलर के और टोटल ब्लैक होते हैं हमारे 26, पर 26 में से अगर चार ब्लैक चले गए तो बच्चे कितने बचे, तो आपके सिर्फ 22 बचे। तो मतलब यहाँ पर आपकी प्रोबेबिलिटी क्या होगी, 22/46, बिकॉज आपके दो कार्ड हार्ट के हैं, पर हार्ट हमारा रेड कलर का होता है तो इस करके यहाँ पर उसका कोई लेना देना नहीं। बट यहाँ पर आपके स्पेड के चार कार्ड आपके मिसिंग हो गए हैं, तो मतलब वो रिमूव कर दिए गए हैं। तो टोटल आपके पास 26 कार्ड है, 26 में से चार चले गए तो आपके 22 बचे। आउट ऑफ टोटल आपके कितने रिमेनिंग हुए, 6 कार्ड, तो जिस करके 46। तो आपकी प्रोबेबिलिटी क्या होगी, 22/46। अगर हम इसको सॉल्व करें तो 11/23। तो ये हो गया हमारा इस क्वेश्चन का सोल्यूशन। और अगर हम ऑप्शन में देखें तो ऑप्शन नंबर बी, बिकॉज इसने इसको कैंसिल आउट नहीं कर रखा, तो जिस करके यही हमारा फाइनल आंसर होगा। Question number 18, find the upper limit of the modal class from the given distribution. यहाँ पर आपको दे रखा है height in centimetre below 140, below 145, below 150 और नंबर ऑफ गर्ल्स 4, 11, 29, 40, 46, 51। पर यहाँ पर बच्चे गलती कर देते हैं, डायरेक्ट सोचते हैं कि यही आपके नंबर ऑफ गर्ल्स दे रखे हैं, जिस करके मॉडल क्लास क्या होती है हाईएस्ट फ्रिक्वेंसी, तो वो 51 को मार्क कर लेगा, जिस करके वो आंसर गलत निकालेगा। ये आपको सी एफ दे रखा है, कॉम्पिटेटिव फ्रिक्वेंसी दे रखी है, बिकॉज यहाँ पर आपको नंबर ऑफ डाटा जो दे रखा है बिलो 140, बिलो 145, तो इस करके सबसे पहले हम एक्चुअल फ्रिक्वेंसी निकालेंगे, देन उसके बाद यहाँ पर हम देखेंगे कि हाईएस्ट फ्रिक्वेंसी कितनी है, देन उसके रिस्पेक्ट में हम अपर लिमिट को फाइंड आउट करेंगे। तो यहाँ पर हम सबसे पहले नंबर ऑफ गर्ल्स निकालेंगे, बिकॉज सबसे पहले हमने क्या किया, इस आपके जो इंटरवल्स को हमने प्रॉपर इंटरवल की फॉर्म में लिखा, बिकॉज यहाँ पर लिखा गया था बिलो 140, बट कितना बिलो है वो हमने नहीं पता, तो इस करके हमने 0 से 140 रखा। बट यहाँ पर आपको लिखा गया कि बिलो 145, तो मतलब 140 और 140 के बीच का गैप कितना है, 5 का, तो इस करके यहाँ पर आपका बनेगा 140 से लेकर 145 के बीच में कितनी नंबर ऑफ गर्ल्स है। तो जिस करके यहाँ पर हम सबसे पहले सी एफ की हेल्प से नॉर्मल फ्रिक्वेंसी फाइंड आउट करेंगे, तो 4 को हम एज इट इज़ रखेंगे। नेक्स्ट निकालने के लिए 11 में से पहले 4 को क्या करेंगे माइनस, तो यहाँ पर आपका कितना आ गया 7, 29 में से 11 गए तो आपका कितना बन गया 18, 40 में से 29 गए तो आपका कितना बन गया 11, 46 में से 40 गए तो आपका बना 6, और 51 में से 46 गए तो आपका कितना आ गया 5। तो ये आपका एक्चुअल में फ्रिक्वेंसी है नंबर ऑफ गर्ल्स की जो इस इंटरवल्स के बीच में लाई कर रही है। और आपको पता है कि मॉडल क्लास क्या होती है, एक ऐसी क्लास जिसमें नंबर ऑफ फ्रिक्वेंसी क्या हो सबसे ज़्यादा हो। तो अगर हम ध्यान से देखें तो ये आपका सबसे हाईएस्ट फ्रिक्वेंसी है। तो अब इसके रिस्पेक्ट में हम निकालेंगे अपर लिमिट। आपको पता है कि ये होती है हमारी लोअर लिमिट और ये होती है हमारी अपर लिमिट। तो मतलब हमारी मॉडल क्लास की जो अपर लिमिट होगी वो हमारी कितनी होगी, 150 होगी। और अगर हम ऑप्शन में टैली करें तो, तो ऑप्शन नंबर डी। तो ये हो गया हमारा इस क्वेश्चन का सोल्यूशन। तो इस करके ऐसी गलती आप बिल्कुल ना करें कि डायरेक्टली आप मॉडल क्लास ना निकालें। जब भी आपको बिलो या फिर अबव की फॉर्म में अगर दे रखा हो तो सबसे पहले उसे आप इंटरवल की फॉर्म में रिप्रेजेंट करें, देन उसके बाद आप एक्चुअल में अपर लिमिट या फिर लोअर लिमिट अपनी कैलकुलेट करें जब आप उसे इंटरवल के फॉर्म में रिप्रेजेंट कर दें। तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर 18 का सोल्यूशन। क्वेश्चन नंबर 19 देखिए। In the question number 19 and 20, statement of assertion A is followed by statement of reason R. Choose the correct option. Both assertion A and reason are true and the reason R is the correct explanation of assertion A. Both assertion A and reason are true but the reason R is not the correct explanation of assertion A. Assertion A is true but reason is false. Assertion A is false but reason R is true. Statement. Total surface area of the top is the sum of the curved surface area of the hemisphere and CSA of cone. Yes, अगर मैं इसका एरिया निकालूंगा तो कैसे निकालूंगा, इसका सी एस ए लूंगा और सी एस ए ऑफ कॉन लूंगा, तो मतलब मेरा असर्शन ठीक है।
और top is obtained by fixing the plane surface of the hemisphere and the cone together. और इसने बोला कि टॉप कैसे फिक्स किया गया, जब मैं हेमिस्फीयर को इसके साथ क्या करूँगा, टच करूँगा और फिक्स करूँगा, तभी तो वो मेरा टॉप प्लेन बनेगा। तो मतलब रीज़न भी इसका करेक्ट है। तो मतलब इसका हमारा आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए। तो मतलब 19 का हमारा आंसर क्या बनेगा, ए, बिकॉज असर्शन ए भी ठीक है, रीजन आर भी ठीक है और उसकी करेक्ट एक्सप्लेनेशन भी है। तो जिस करके इसका आंसर क्या बन गया, ऑप्शन नंबर ए। 20 देखिए, statement A minus five, minus five by two, zero और five by two in arithmetic progression. आपको बताया कि कोई भी अगर सीरीज आपके एपी कब होगी, जब उसका कॉमन डिफरेंस सेम होगा। अगर हम इन दोनों का कॉमन डिफरेंस निकालें तो फाइव बाई टू आएगा, इन दोनों का निकालो तो फाइव बाई टू आएगा, इन दोनों का निकालो तो फाइव बाई टू आएगा। तो मतलब हमारा असर्शन ठीक है बिकॉज ये एपी की कंडीशन को फुलफिल कर रहा है। रीजन आपको दे रखा है the term of arithmetic progression can not have both positive and negative rational number. Wrong, because आपको बताया कि अगर एक एपी सीरीज दे रखी है तो उसमें आपके पॉजिटिव नंबर्स भी होंगे, नेगेटिव भी होंगे, तो जिस करके इसका रीजन आपका गलत है और ये आपका करेक्ट भी नहीं है। तो जिस करके यहाँ पर आप लिखोगे assertion is true but the reason is false, तो जिस करके इसका आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी। तो ये हो गया हमारा इस क्वेश्चन का सोल्यूशन। क्वेश्चन नंबर 21 देखिए, prove that root two is an irrational number. यहाँ पर आपको क्वेश्चन दे रखा है कि आपको एक रूट टू नंबर दे रखा है और यहाँ पर आपको प्रूव करना है कि वो हमारा इरेशनल नंबर है। तो आपको बताया कि हम इसको प्रूव करने के लिए हम एक प्रोसीजर को फॉलो करेंगे। तो यहाँ पर मैं आपको पूरा कंसेप्ट सिखाता हूँ कि कैसे आप इसको पेपर में लिख कर आओगे जिससे आपको पूरे मार्क्स मिलेंगे। तो यहाँ पर आपको प्रूव करना है कि रूट टू क्या हमारा इरेशनल नंबर है। आपको पता है कि इरेशनल नंबर्स क्या होते हैं जो हमारे पी बाई क्यू की फॉर्म में रिप्रेजेंट नहीं होते। तो यहाँ पर हम सबसे पहले इसी नंबर को लेट करेंगे, it is a rational number. तो let root two be rational number. तो अगर ये रैशनल नंबर है तो हम इसको पी बाई क्यू की फॉर्म में रिप्रेजेंट कर सकते हैं, where P and Q are integer और पी एंड क्यू क्या होंगे हमारे को प्राइम होंगे। को प्राइम मतलब इन दो नंबर का जो एच सी एफ होगा वो क्या होगा, 1 होगा। अब क्यू यहाँ डिवाइड है तो वहाँ जाके मल्टीप्लाई, तो यहाँ पर हमारा बन गया root two Q is equal to P. Root को रिमूव करने के लिए हम क्या करेंगे, स्क्वायरिंग बोथ साइड। तो यहाँ पर आप लिखोगे स्क्वायरिंग बोथ साइड, तो आपका बनेगा टू क्यू स्क्वायर बराबर है पी स्क्वायर। अब ये टू यहाँ मल्टीप्लाई तो वहाँ जाके डिवाइड, तो यहाँ पर हमारा पैटर्न बनेगा Q square is equal to P square by two. अब यहाँ पर हम एक प्रॉपर्टी लगाएंगे कि पी स्क्वायर को कौन डिवाइड कर रहा है, टू कर रहा है। तो यहाँ पर आप लिखोगे टू डिवाइड पी स्क्वायर, मतलब पी एक ऐसा नंबर है जिसका अगर हम स्क्वायर करें तो वो टू से डिविजिबल है, तो मतलब पी भी हमारा क्या होगा, डिविजिबल होगा। तो यहाँ पर आप लिखोगे टू अल्सो डिवाइड पी। अगर पी स्क्वायर को टू डिवाइड कर सकते हैं, अगर पी भी अगर टू को डिवाइड करे तो मतलब पी कैसा नंबर होगा, मल्टीपल ऑफ टू होगा, तभी तो वो इससे एग्जैक्टली डिविजिबल हो रहा है। तो यहाँ पर हम लेट कर लेंगे, लेट पी हमारा क्या बन गया, टू ए बन गया, वेयर ए हमारा क्या है, सम इंटीजर।
अब जो यहाँ पर आपने लेट किया इसी को हम मार्क कर लेंगे इक्वेशन नंबर वन, और इस वैल्यू को हम कहाँ पर पुट करेंगे यहाँ पर, तो आपका बनेगा कि इसके is equal to four a square by two, तो ये आपका बन गया टू ए स्क्वायर। अब टू यहाँ मल्टीप्लाई तो वहाँ जाके डिवाइड, तो हमारा वही कंसेप्ट जो हमने अभी प्रीवियस फॉलो किया था, तो यहाँ पर आप लिखोगे a square is equal to Q square upon two. जैसे हमने प्रीवियस कंसेप्ट किया कि पी स्क्वायर को टू डिवाइड करें, तो यहाँ पर भी हम वही कंसेप्ट यूज़ करेंगे। तो यहाँ पर आप लिखोगे टू डिवाइड क्यू स्क्वायर, मतलब क्यू एक ऐसा नंबर है जिसका अगर हम स्क्वायर करें तो वो टू से डिविजिबल है, तो मतलब टू अल्सो डिवाइड करेगा क्यू को, तो टू अल्सो डिवाइड क्यू, मतलब अगर क्यू का स्क्वायर टू से डिविजिबल है तो मतलब क्यू भी अगर टू से डिविजिबल है तो क्यू कैसा नंबर होगा, टू का मल्टीपल होगा। तो यहाँ पर आप लेट करोगे let Q is equal to two B where some where B some integer. अब यहाँ पर आपने पहले ही क्वेश्चन में लिखा कि पी बराबर है टू ए, यहाँ पर आपने लिखा क्यू बराबर टू बी, तो अगर हम फ्रॉम फर्स्ट और सेकंड रिलेशन देख रहे हो दोनों में कॉमन फैक्टर कितना आ रहा है, टू आ रहा है। तो यहाँ पर आप लिखोगे from first and second relation P and Q have common factor two, but अभी आपने पहले लिखा कि यहाँ पर इसका जो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर है क्या है, वन है। अब यहाँ पर आप पहले कह रहे हो कि इसका हाईएस्ट कॉमन फैक्टर वन है, बट यहाँ पर आपका आ रहा है टू, तो मतलब मिसमैच हो गया। तो यहाँ पर आप लिखोगे new contradiction arisen because of our incorrect assumption that root two is rational number, so we conclude that root two is irrational number. और ये चीज़ आपको क्या करनी थी, प्रूव करनी थी। तो I hope आपको ये पूरा प्रोसीजर आपको समझ आ गया होगा। तो यहाँ पर आपने जब PAPER में आप इसे प्रूव करोगे तो ब्रैकेट में आपने पूरा रीजन लिखना है, तभी आपको पूरे मार्क्स मिलेंगे। तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन का सोल्यूशन। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू देखिए, A B C D is a parallelogram, point P divide A B in the ratio of two ratio three, point Q divide D C in the ratio four ratio one, prove that O C is half of O A. यहाँ पर आपको पैरेललोग्राम दे रखा है A B C D. Point P क्या कर रहा है, ए बी को डिवाइड कर रहा है टू रेशो थ्री में, पॉइंट क्यू डिवाइड कर रहा है डी सी को in the ratio of four ratio one में। आपको प्रूव करना है कि ओ सी क्या है, हाफ है ओ ए के।
तो यहाँ पर हम सबसे पहले क्या करेंगे, लेट करेंगे, क्योंकि यहाँ पर हमें क्या करना है, प्रूव करना है कि ओ सी क्या है, हाफ ऑफ ओ ए है। ए बी और डी सी क्या है, बराबर है, because A B C D is a parallelogram. तो यहाँ पर आप लिखोगे A B C D is a parallelogram. तो मतलब अगर ए बी और डी सी अगर बराबर है तो मैंने उसको क्या मान लिया, ए मान लिया। अगर ए बी और डी सी अगर बराबर है तो उसको मैंने ए मान लिया, तो ए बी किसको डिवाइड कर रहा है, ए पी और पी बी को डिवाइड कर रहा है टू रेशो थ्री में। तो मतलब ए पी की वैल्यू क्या होगी, टू बाय फाइव ए होगी। बिकॉज अगर मैं रेशो को हटाना होगा तो मेरे को क्या करना होता है, जो नंबर दे रखा होता है डिवाइड बाय टोटल नंबर, तो टू बाय फिफ्थ ए हो गया। और जो हमारा पी बी होगा वो हमारा क्या होगा, थ्री फिफ्थ ऑफ ए होगा। ए क्यों आया, क्योंकि टोटल साइड आपको कितनी दे रखी है, ए दे रखी है। ऐसे ही हमने डी क्यू निकाला। डी क्यू यहाँ पर आपको कितना होगा, यहाँ पर आपको क्या कर रहा है, क्यू डिवाइड कर रहा है डी सी को फोर रेशो वन में, तो डी सी आपका बन गया फोर बाय फिफ्थ ए। और हमारा जो क्यू सी होगा वो हमारा क्या होगा, वन फिफ्थ ऑफ ए होगा। ये तो आपने साइज निकाल ली इन टर्म ऑफ ए। अब अगर आप यहाँ पर ध्यान से देखें तो आपको निकालना है ओ सी क्या है, हाफ ऑफ ओ ए। तो अगर आप ध्यान से देखो तो ये दो आपके ट्रायंगल बन रहे हैं। अब मैं इन दो ट्रायंगल को क्या करूँगा, सिमिलर करूँगा। अब सिमिलर के लिए तो यहाँ पर आपको कंडीशन चाहिए, यहाँ पर आपको साइड्स बराबर नहीं है क्योंकि अपोजिट पूरी साइज बराबर है, पर यहाँ पर तो रेशियो डिफरेंट डिफरेंट है। तो करे कैसे, तो आपको पता है कि पैरेललोग्राम है तो अपोजिट साइज के होंगे, पैरेलल भी होंगी। तो ये एंगल आपका क्या बन गया, alternative angle, because A C is a transversal line, और ये एंगल आपका बन गया वर्टिकली अपोजिट एंगल। तो बाय यूजिंग ए हमने इन दोनों को क्या कर दिया, सिमिलर कर दिया। तो यहाँ पर आप लिखोगे in triangle O P A and triangle O Q C, O P A और O Q C, angle O A P बराबर होगा एंगल ओ सी क्यू के, बिकॉज ऑल्टरनेटिव एंगल। सेकेंड चीज आप लोगे एंगल ए ओ पी बराबर होगा एंगल सी ओ क्यू के, वर्टिकली अपोजिट एंगल्स। तो ट्रायंगल ओ पी ए क्या हो गया, सिमिलर हो गया ट्रायंगल ओ क्यू सी के बाय यूजिंग ए। और आपको पता है कि जब हमारे दो ट्रायंगल सिमिलर हो जाए तो साइड्स क्या हो जाएंगे, प्रोपोर्शन। तो इसको हम सिमिलरिटी से हिसाब से हम देखेंगे कि कौन सी साइज हमारी रेशो में इक्वल आ रही है। तो यहाँ पर आप लिखोगे O P upon O Q बराबर है ओ ए अपॉन ओ सी बराबर है P A by Q C. ये साइज हमारी बराबर आ गई, बट यहाँ पर हमें ओ ए और ओ सी का रिलेशन चाहिए। और अगर हम यहाँ पर ध्यान से देखें तो ए पी भी हमें गिवन है और क्यू सी भी गिवन है, तो मतलब इन दो साइड्स को हम बराबर करेंगे जिससे हम रिलेशन फाइंड आउट करेंगे। तो यहाँ पर आप लिखोगे O A upon O C is equal to P A आपको कितना दे रखा है, टू फिफ्थ ऑफ ए, क्यू सी आपको दे रखा है वन फिफ्थ ऑफ ए, ए से कैंसिल आउट, फाइव से five cancel out, O C यहाँ डिवाइड तो वहाँ जाके मल्टीप्लाई, तो O C is equal to half of O A. अब हाफ कैसे आया, टू यहाँ मल्टीप्लाई तो वहाँ जाके डिवाइड, और यही चीज़ आपको क्या करनी थी, प्रूफ। तो ये हो गया हमारा इस क्वेश्चन का solution. Twenty third, from an external point P, two tangent P A and P B are drawn to a circle with centre O.
At a point E on the circle a tangent is drawn to intersect PA at point C and PB at point D respectively. If PA बराबर 10 centimeter, find the perimeter of triangle PCD. यहाँ पर आपको एक सर्कल दे रखा है और दो टेंजेंट ड्रॉ कर रखी है फ्रॉम एक्सटर्नल पॉइंट पी से, और यहाँ पर आपको पेरीमीटर निकालना है ट्रायंगल पीसीडी का। तो सबसे पहले हम रिलेशन क्रिएट करेंगे, बिकॉज अगर हम यहाँ पर ध्यान से देखें perimeter of triangle PCD, अगर मैं इसका पेरीमीटर देखूँ तो वो क्या होगा, तीनों साइड का सम होगा, PC plus CD plus PD। तो इसको हम अभी मार्क कर लेंगे इक्वेशन नंबर वन, बिकॉज हमें पीसी, सीडी और पीडी हमें फाइंड आउट करना है, ये हमें नहीं पता। बट अगर आप आपको ध्यान से देखो तो पी हमारा क्या एक्सटर्नल पॉइंट है, तो आपको पता है कि अकॉर्डिंग टू थ्योरम अगर एक्सटर्नल पॉइंट से अगर टेंजेंट ड्रॉ की जाए सर्कल पर तो उनकी लेंथ क्या होगी, बराबर होगी। तो यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखो तो पी ए किसके बराबर होगा, पी बी के, because length of the tangent drawn from external point to a circle are equal in length, are equal. तो पी ए किसके बराबर आ गया, पी बी के। बट अगर ये ओ हमारा सेंटर है तो सी बी हमारा क्या कहलाएगा, इसके लिए एक्सटर्नल पॉइंट कहलाएगा। तो यहाँ से भी तो दो टेंजेंट हो रही है, एक सी ई बन गया और एक हमारा सी ए बन गया। तो रूल के अकॉर्डिंग सी ए किसके बराबर होगा, सी ई के। और अगर आप ध्यान से देखो तो डी हमारा एक्सटर्नल पॉइंट है, तो यहाँ से भी तो दो टेंजेंट हो रही है, डी और बी डी, तो मतलब डी भी किसके बराबर होगा, बी डी के। और हमारा रीज़न क्या होगा, ये आपका सेम रीज़न यहाँ पर यूज़ हो जाएगा कि पी ए बराबर हो गया पी बी के, सी ए बराबर हो गया सी के और डी बराबर हो गया बी डी के। अब इनको यहाँ पर यूज़ करेंगे तो यहाँ पर आप लिखोगे from first perimeter of triangle P C D is equal to, P C हमें नहीं गिवन तो उसको हम एज इट इज़ लिखेंगे। सी डी आपका कैसे बना, सी और ई डी को मिलाकर, तो इसको यहाँ मेंशन करेंगे सी ई प्लस ई डी, और पी डी हमें नहीं पता तो उसको हम एज इट इज़ लिख देंगे। अब पी सी आपका एज इट इज़, अभी आपने निकाला कि सी किसके बराबर है, सी आपका बराबर है सी ए के, तो यहाँ पर हम पुटअप कर देंगे सी ए। ई डी का रिलेशन आपका निकला बी डी के बराबर, तो यहाँ पर हम बी डी लिख देंगे प्लस पी डी। पी सी में अगर सी ए को ऐड करोगे तो ये आपका क्या बन जाएगा, पी ए। पी डी में अगर बी डी को ऐड करोगे तो ये आपका बन जाएगा पी बी। और अभी आपको बताया कि पी ए और पी बी भी क्या है, बराबर है, तो पी बी की जगह मैं पी ए को रिप्लेस कर सकता हूँ, तो ये आपका क्या बन गया, ट्वाइस ऑफ पी ए। और पी ए आपको गिवन है टेन सेंटीमीटर, तो ये आपका बन गया two into ten twenty centimetre. तो ये हो गया हमारा इस ट्रायंगल का पेरीमीटर, जो हमने बाय यूजिंग थ्योरम से रिलेशन पहले क्रिएट किया, देन उसके बाद उसकी वैल्यू पुटअप करके फाइनल आंसर बनाया। तो आई होप आपको ये क्वेश्चन समझ आ गया होगा। ऐसे क्वेश्चन पेपर में वो रिपीट होते हैं, तो ऐसे क्वेश्चन को आप इग्नोर मत करें, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो स्टार्ट करेंगे next question, question number twenty four.
If tan of A plus B बराबर है root three, tan of A minus B बराबर है वन बाई रूट थ्री और ए प्लस बी का सम ग्रेटर होगा जीरो डिग्री से और लेस देन होगा नाइन्टी डिग्री से और ए एंगल क्या है ग्रेटर है बी के, तो बताइए फाइंड ए एंड बी क्या होगा। यहाँ पर आपको एक रिलेशन दे रखा है tan of A plus B बराबर है रूट थ्री। अगर हम trigonometric ratio of some specific angle में देखें कि टेन की वैल्यू रूट थ्री कब होगी, तो अगर आप ध्यान से देखो तो टेन सिक्सटी पे हमारा बराबर होता है रूट थ्री। तो अगर हम कंपेयरिंग करें बोथ साइड एंगल को तो ए प्लस बी किसके बराबर आ गया सिक्सटी के। तो ये हो गई हमारी इक्वेशन नंबर वन। अब सेकंड इक्वेशन आपको दे रखी है tan of A minus B बराबर है वन बाई रूट थ्री। अगर हम टेबल में देखें कि टेन की वैल्यू वन बाई रूट थ्री कब होती है टेन थर्टी पे, तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं वन बाई रूट थ्री की जगह टेन थर्टी। अब अगर हम इसके एंगल को कंपेयर करें तो ए माइनस बी किसके बराबर आ गया थर्टी डिग्री के। तो ये बन गई हमारी इक्वेशन नंबर टू। अब हम इक्वेशन नंबर वन और टू को बाई यूजिंग टू मेथड से सॉल्व कर सकते हैं, बाई यूजिंग सब्स्टिट्यूशन और एलिमिनेशन मेथड। तो यहाँ पर हम एलिमिनेशन मेथड यूज़ कर रहे हैं। तो ए प्लस बी बराबर है सिक्सटी, ए माइनस बी बराबर है थर्टी। यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखोगे तो दो टर्म आपके ऑलरेडी सेम है विद अपोजिट साइन, तो यहाँ पर हम एडिशन करेंगे तो ये टर्म आपकी कैंसिल आउट, तो टू ए बराबर है नाइन्टी, तो ए आपका क्या बन गया फोर्टी फाइव डिग्री। इसको आप किसी भी इक्वेशन में पुट कर सकते हो, तो मैं पुट कर रहा हूँ इक्वेशन नंबर वन। तो फोर्टी फाइव प्लस बी बराबर सिक्सटी, तो बी आपका कितना बन गया फिफ्टीन डिग्री। और कंडीशन के अकॉर्डिंग ए हमारा ग्रेटर था बी से, तो ये कंडीशन हमारी फुलफिल हो रही है। तो ये हो गया हमारा इस क्वेश्चन का सोल्यूशन। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर के और पार्ट को देखिए, यहाँ पर आपको बोला गया कि find the value of x, और यहाँ पर आपको दे रखा है two cosec square thirty plus x sine square sixty minus three by four tan square thirty zero ten. तो यहाँ पर आपको एक्स की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। तो यहाँ पर हम trigonometric ratio some specific angles की वैल्यू का यहाँ पर डायरेक्टली पुटअप करेंगे और एक्स की वैल्यू को फाइंड आउट करेंगे। तो two multiply by cosec thirty कितना होता है टू, तो टू का square plus x multiply by sine sixty होता है हमारा रूट थ्री बाई टू का whole square minus three by four tan thirty होता है हमारा वन बाई रूट थ्री का होल स्क्वायर बराबर है टेन। तो two multiply by four plus x into three by four minus three by four multiply by one by three बराबर है टेन। फोर टू जा eight plus three x upon four minus one by four is equal to ten. Plus eight वहाँ जाके माइनस, तो टेन में से एट गए टू, तो three x upon four is equal to two plus one by four. Two plus one by four कैसे आया, माइनस वन बाई फोर वहाँ जाके plus one by four, ten में से एट गए टू। इन दोनों का सबसे पहले एलसीएम लोगे तो three x upon four is equal to four two जा eight plus one upon four, four से फोर कैंसिल आउट, तो three x is equal to nine, तो एक्स आपका कितना आ गया थ्री। तो ये हो गया हमारा इस क्वेश्चन का solution. Question number twenty five, with vertex A B C of triangle A B C as a centre, arc are drawn with radii fourteen centimetre and the three portion of the triangle so obtained are removed. Find the total area removed from the triangle.
सपोज आपने एक ट्रायंगल ड्रॉ किया ए बी सी और as A A B C को एज ए सेंटर मानते हुए आपने रेडियस 14 सेंटीमीटर से आपने एक सर्कल ड्रॉ किया और इस पोर्शन को आपने रिमूव कर दिया। तो आपको ये बताना है कि जो आपने पोर्शन आपने रिमूव किया था उसका कितना एरिया है वो आपको बताना है। तो अगर आप ध्यान से देखोगे तो अगर ये हमारा सेंटर हो और ये हमारी दो रेडियाई और, और ये हमारे कॉरस्पॉन्डिंग आर्क हो तो इसको हम क्या बोलते हैं, सेक्टर बोलेंगे। तो मतलब यहाँ पर हम एरिया ऑफ सेक्टर का कंसेप्ट यूज़ कर सकते हैं, बिकॉज ये भी हमारा एरिया ऑफ सेक्टर है, ये भी एरिया ऑफ सेक्टर है, ये भी और एरिया सेक्टर। तो यहाँ पर आप लिखोगे total area removed from the triangle is equal to, but sector के लिए हमें थीटा पता होना चाहिए, तो यहाँ पर हमें एंगल तो गिवन नहीं, तो हम सिर्फ एंगल को यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप लिखोगे angle A upon 360 degree into pi r square plus angle B upon 360 degree into pi r square plus angle C upon 360 degree into pi r square. अगर आप ध्यान से देखोगे तो तीनों में पाई आर स्क्वायर कॉमन आ रहा है और 360 डिग्री कॉमन आ रहा है। तो यहाँ पर आप लिखोगे pi r square upon 360 degree common, तो अंदर आपका क्या बन गया, angle A plus angle B plus angle C. और आपको पता है कि एक ट्रायंगल में तीनों एंगल का सम कितना होगा, 180 डिग्री, एंगल सम प्रॉपर्टी। तो angle A plus angle B plus angle C की जगह हम रिप्लेस कर सकते हैं 180 डिग्री। तो यहाँ पर आपका बन गया pi r square upon 360 degree into 180 degree. 180 से 360 कैंसिल आउट करो, कितना आ गया, हाफ। तो one by two into pi की जगह यूज़ कर, कर सकते हैं ट्वेंटी टू बाई सेवन, और रेडियस आपको गिवन है 14, तो 14 इंटू 14, सेवन टू जा फोर्टीन, टू से टू कैंसिल आउट, 22 को आप 14 से मल्टीप्लाई करोगे तो आपका बनेगा टू फोर जाए टू वन जा टू, टू फोर जाए टू वन जा टू, तो 803। तो मतलब 308 सेंटीमीटर स्क्वायर हमारा टोटल एरिया रिमूव होगा जब आप उन्हीं वर्टेक्स को एज ए सेंटर मानते हुए तीन आर्क ड्रॉ करोगे और उस पोर्शन को रिमूव कर दोगे। तो ये हो गया हमारा इस क्वेश्चन का सोल्यूशन। क्वेश्चन नंबर 25 का और ऑप्शन देखिए, find the area of the unshaded region shown in the given figure. मतलब यहाँ पर आपको इस पोर्शन का एरिया फाइंड आउट करना है जो आपका शेडेड नहीं है। यहाँ पर आपको स्क्वायर गिवन है और अगर आप ध्यान से देखोगे तो चार आपको सेमी सर्कल गिवन है, आपको इसका पोर्शन फाइंड आउट करना है। तो सबसे पहले हमने क्या किया, इनको ज्वाइन किया, क्योंकि जिससे हमें पता चल जाएगा कि रिक्वायर्ड फिगर क्या है। तो अगर आप ध्यान से देखोगे तो अंदर एक आपका स्क्वायर बन रहा है और चार आपके क्या बन रहे हैं, सेमी सर्कल बन रहे हैं। तो यहाँ पर आप लेट करोगे, let the side of the square A B C D, इसको आपने मान लिया ए बी सी डी, और ये आपका क्या कहलाएगा इस सेमी सर्कल का diameter is equal to diameter of the semi circle is equal to आपने मान लिया एक्स सेंटीमीटर। कि सबसे पहले हमने क्या किया, जो आपका स्क्वायर बन रहा है उसकी साइड को आपने मान लिया एक्स सेंटीमीटर, और जो ये एक्स सेंटीमीटर आपने साइड मानी तो ये आपका सेमी सर्कल का क्या माना जाएगा, डायमीटर माना जाएगा। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, सबसे पहले इसकी लेंथ को फाइंड आउट करेंगे, क्योंकि एक्चुअल लेंथ क्या बन रही है। क्योंकि अगर हम यहाँ पर ध्यान से देखें तो वर्टिकल में भी यहाँ पर आपका थ्री सेंटीमीटर है, यहाँ पर भी थ्री सेंटीमीटर है, तो एक्चुअल में हमें ये चीज़ निकालनी पड़ेगी कि एक्चुअल में ये की क्या चीज़ है। तो अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये पोर्शन हमारा क्या कहलाएगा, रेडियस, ये भी हमारा क्या कहलाएगा, रेडियस, और ये हमारा कहलाएगा साइड। तो यहाँ पर आप लिखोगे radius of semi circle plus radius of semi circle plus side of square A B C D किसके बराबर होगा, फोर्टीन में से हम क्या करेंगे, थ्री को माइनस करेंगे, फिर अगेन थ्री को माइनस करेंगे। क्यों करेंगे, क्योंकि अगर आपको ये पोर्शन निकालना है तो टोटल में से हम इन दो पोर्शन को क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे। रेडियस ऑफ सेमी सर्कल हमने क्या मानी, R. Radius of semi circle क्या हमारा R plus side of the square of हमारा एक्स, तो यहाँ पर आप डालोगे एक्स सेंटीमीटर तो बराबर है एट। आर प्लस आर कितना आ गया, ट्वाइस ऑफ आर, और आपको बताया कि diameter of the semi circle क्या हमारा एक्स, तो एक्स प्लस एक्स बराबर है एट सेंटीमीटर, तो ये हमारा क्या बन गया two x is equal to eight centimetre, तो एक्स की वैल्यू क्या बन गई हमारी फोर सेंटीमीटर। तो मतलब एक्स हमारा फाइंड आउट हो गया, डायमीटर भी पता चल गया और हमारे साइड ऑफ द स्क्वायर भी एबीसीडी पता चल गई। बट यहाँ पर आपको क्या फाइंड आउट करना है, इसका एरिया फाइंड आउट करना है। अब यहाँ पर आपके पास side of the ABCD आ गया और आपका डायमीटर आ गया, तो यहाँ पर आपको फाइंड आउट करना है इसका एरिया ऑफ अनशेडेड रीजन। तो यहाँ पर आप लिखोगे area of unshaded region is equal to area of square ABCD plus four times area of semi circle, क्योंकि यहाँ पर आपके चार सेमी सर्कल बन रहे हैं और एक आपका स्क्वायर बन रहा है। एरिया ऑफ स्क्वायर क्या होगा, साइड का स्क्वायर, तो यहाँ पर आप लिख सकते हो एक्स का square plus four into area of semi circle क्या होगा, one by two pi r square, तो पाई आर हमारा क्या है, एक्स अपॉन टू है, क्योंकि डायमीटर अगर टू आर एक्स है तो रेडियस क्या होगी, उसकी आधी होगी, तो उसका हाफ होगा, तो एक्स बाई टू। तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं एक्स बाई टू का होल स्क्वायर। एक्स की वैल्यू अभी आपने निकाली फोर सेंटीमीटर, तो यहाँ पर पुटअप करेंगे तो फोर का square plus four multiply by one by two multiply by pi into four का स्क्वायर सिक्सटीन अपॉन फोर, तो सिक्सटीन प्लस फोर से फोर कैंसिल आउट, यहाँ पर आपका एट, तो यहाँ पर आपका बन गया एट पाई।
एट आपका कॉमन आ रहा है तो अंदर आपका क्या बन गया, two plus five centimetre square. तो ये हो गया हमारा इस क्वेश्चन का सोल्यूशन। 26 आपको कह रहा है national art convention got registration from students from all part of the country of which 60 are interested in music, 84 are interested in dance and 108 students are interested in handcraft. For optimum culture exchange, organizer wish to keep them in minimum number of group such that each group consists of students interested in the same art form and the number of students in each group in the same. Find the number of students in each group, find the number of group in each art form and how many rooms are required if each group will allotted a room. इस क्वेश्चन में आपको number of students interested in music आपको दे रखे हैं 60, number of students interested in dance आपको गिवन है 84 और number of students interested in handicraft वो आपको दे रखा है 108। यहाँ पर आपको मिनिमम नंबर ऑफ ग्रुप निकालने हैं जिसमें आपके हर एक ग्रुप में इक्वल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हो और इक्वल नंबर ऑफ रूम हो। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, मिनिमम नंबर, मिनिमम नंबर मतलब हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। तो डैट मीन्स यहाँ पर हम क्या निकालेंगे, H C F of 60, 84 and 108, जो हमारा किसके बराबर आ जाएगा, number of students in each group subject to given condition. यहाँ पर हम सबसे पहले 60, 84, 108 के फैक्टर्स फाइंड आउट करेंगे by using prime factorization method. 30, 15, 3 5 जा 5 1 जा। 84 के फैक्टर्स निकाले, 42, 21, 3 7 जा 7 1 जा। 108 के निकाले, 54, 27, 3 9 जा 3 3 जा 3 1 जा। अब इसको यहाँ पर हम ऑर्डर में लिखेंगे तो 2 into 2 into 3 into 5, 84 is equal to 2 into 2 into 3 into 7, 108 is equal to 2 into 2 into 3 into 3 into 3। आपको बताइए कि हाईएस्ट कॉमन फैक्टर कैसे निकालेंगे, जो तीनों टर्म में हमारा कॉमन होगा। तो 2 आपका कॉमन आ रहा है, 2 आपका कॉमन आ रहा है और 3 आपका कॉमन आ रहा है, बाकी सारी नॉन कॉमन टर्म है। तो यहाँ पर आप लिखोगे H C F is equal to 2 into 2 into 3 that is equal to 12। तो मतलब मिनिमम जो हमारा नंबर ऑफ स्टूडेंट्स होंगे इस ग्रुप में वो हमारे कितने होंगे, 12 ग्रुप बनेंगे जिसमें हमारे इक्वल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स होंगे। तो ये तो हमारा निकल गया number of students in each group. अब फर्दर वो कह रहा है कि find the number of group in each art form, कि मतलब हर एक आर्ट फॉर्म में कितने ग्रुप बनेंगे। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, जो भी जैसे टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स है इसको हम इस एच सी एफ से क्या कर देंगे, डिवाइड कर देंगे, जिससे हमारे पर्टिकुलर आर्ट फॉर्म में नंबर ऑफ ग्रुप आपको पता चल जाएगा। तो यहाँ पर हम डिवाइड करेंगे सबको एक एक करके।
Number of group in music that is equal to sixty upon twelve, तो ये आपका कितना आ गया, फाइव आ गया। नेक्स्ट आप लिखोगे number of group in dance, तो eighty four upon twelve that is equal to seven. Number of group in handicraft, तो one zero eight upon twelve, तो ये आपका कितना आ गया, नाइन आ गया। अब ये तो निकल गया आपका नंबर ऑफ ग्रुप के हर एक ग्रुप में कितने कितने, हर एक आर्ट फॉर्म में कितने कितने ग्रुप बन रहे हैं। बट यहाँ पर अब आपको फाइंड आउट करना है कि टोटल नंबर ऑफ रूम कितने रिक्वायर्ड होंगे जिसमें हर एक ग्रुप को अलॉट किया जाएगा। तो यहाँ पर आप लिखोगे total number of room required is equal to हर एक आर्ट फॉर्म में कितने ग्रुप बने, पाँच, सात और नौ। अगर मैं इन सबको ऐड कर दूंगा तो टोटल रूम पता चल जाएंगे कितने हमें चाहिए। तो यहाँ पर आप लिखोगे five plus seven plus nine, twelve plus nine, तो आपका कितना आ गया ट्वेंटी वन। तो मतलब ट्वेंटी वन आपको नंबर ऑफ रूम की जरूरत पड़ेगी जिसमें हमारे हर एक ग्रुप क्या होगा, अलॉट किया जाएगा। तो ये हो गया हमारा इस क्वेश्चन का सोल्यूशन। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन देखिए, if alpha and beta are the zeros of the quadratic polynomial five x square plus five x plus one, then find the value of alpha square plus beta square और alpha inverse plus beta inverse. यहाँ पर आपको एक क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल दे रखा है और यहाँ पर आपको इन दो पैटर्न की वैल्यू को फाइंड आउट करना है। तो सबसे पहले जो आपको गिवन पॉलिनोमियल दे रखा है इससे हम sum of zeros and product of zeros find out करेंगे। आपको पता है कि जनरल इक्वेशन क्या होती है, a x square plus b x plus c. अगर मैं इन दोनों इक्वेशन को रिलेट करूंगा तो ए आपका कितना निकल गया फाइव, बी आपका कितना निकल गया फाइव और सी आपका निकल गया वन। आपको पता है कि sum of zeros alpha plus beta किसके बराबर होगा, माइनस बी बाय ए, तो माइनस फाइव अपॉइंट फाइव आपका कितना आ गया, माइनस वन आ गया। अल्फा इंटू बीटा कितना होता है, सी बाय ए, तो ये आपका कितना आ गया, वन बाय फाइव आ गया। अब इन दो वैल्यू को यहाँ पर पुटअप करेंगे तो फर्स्ट पार्ट आपको कह रहा है कि आपको फाइंड आउट करना है alpha square plus beta square. आपको बताया कि alpha square plus beta square का फॉर्मूला क्या होगा, that is equal to alpha plus beta का whole square minus of two alpha beta. Because अगर मैं इस आइडेंटिटी को ओपन करूंगा तभी तो plus two a b minus two a b cancel out हो जाएगा। तो आप इसको डायरेक्टली भी लिख सकते हो, अगर आपको अगर फॉर्मूला नहीं पता तो आप ए प्लस बी का होल स्क्वायर लगा के इस पैटर्न को फाइंड आउट कर सकते हो। तो अल्फा प्लस बीटा कितना है, माइनस वन का whole square minus two times one by five, तो one minus two upon five, तो इन दोनों का एलसीएम लोगे तो five minus two upon five, तो that is equal to three upon five. तो ये हो गया हमारा फर्स्ट पार्ट का सोल्यूशन। सेकंड पार्ट निकालेंगे, यहाँ पर आपको बोल रहा है कि alpha minus plus beta minus की वैल्यू फाइंड आउट करो। अल्फा माइनस मतलब one by alpha, beta minus मतलब वन बाय बीटा। अब इन दोनों की वैल्यू तो हमें नहीं पता, तो हम क्या करेंगे, पहले एलसीएम लेंगे। तो यहाँ पर आपको बनेगा alpha plus beta upon alpha into beta.
अल्फा प्लस बीटा कितना है, माइनस वन, ये आपका कितना है वन अपॉइंट फाइव, तो फाइव ऊपर जाके क्या बन जाएगा न्यूमरेटर, तो ये आपका बन गया माइनस ऑफ फाइव। तो ये हो गया हमारा इस क्वेश्चन का सोल्यूशन। क्वेश्चन नंबर 28 देखिए, the sum of two digit number and the number obtained by reversing the digit is 66। If the digit of the number differ by 2, find the number and how many such number are there. यहाँ पर बात हो रही है टू डिजिट नंबर की, तो सबसे पहले हम लेट करेंगे टू डिजिट नंबर को। तो let the two digit number be x plus ten y, where x हमारा क्या है यूनिट डिजिट और वाई क्या है हमारा टेंस डिजिट। अब यहाँ पर आपको क्वेश्चन कह रहा है the sum of two digit number and the reversing the digit of number is 66। मतलब अगर मैं x प्लस टेन वाई को ऐड करूँ इसके ऑर्डर को रिप्लेस करके, मतलब यूनिट बिकम टेंस और टेंस बिकम यूनिट, तो आपको मिल जाएगा टेन एक्स प्लस वाई। तो इन दोनों का सम किसके बराबर है 66 के। तो ये आपकी फर्स्ट कंडीशन बन गई। अब इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो x plus ten x eleven x, ten y plus y eleven y is equal to sixty six. Eleven आपका कॉमन आया तो x plus y is equal to sixty six, तो एक्स प्लस वाई किसके बराबर आ गया सिक्स के बराबर आ गया। तो ये बन गई हमारी इक्वेशन नंबर 1। अब फर्दर वो कह रहा है कि if the digit of number differ by 2, अब यहाँ पर डिफर बाय 2 है मतलब या तो यूनिट माइनस टेंस होगा या तो टेंस माइनस यूनिट होगा, क्योंकि दो केसेस राइज हो रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर हमें ये नहीं पता कि यूनिट प्लेस हमारा ग्रेटर है या फिर टेंस प्लेस की डिजिट हमारी ग्रेटर है। तो यहाँ पर हम दो केसेस को राइज करेंगे। केस नंबर 1 कि जब हमारा x माइनस वाई डिफर होगा 2 के, और केस नंबर 2 अगर हमारा y माइनस एक्स डिफर होगा 2 के, बिकॉज हमें ये नहीं पता कि टेंस डिजिट वाली डिजिट हमारी बड़ी है या फिर यूनिट वाली। तो यहाँ पर हम दो केसेस को लेकर चलेंगे और नंबर को फाइंड आउट करेंगे। तो इस इक्वेशन को मार्क करेंगे इक्वेशन नंबर 2 और इसको मार्क करेंगे इक्वेशन नंबर 3। तो पहले हम इक्वेशन नंबर 1 और 2 को सिंप्लीफाई करेंगे और नंबर कैलकुलेट करेंगे, देन हम 1 और 3 को कैलकुलेट करेंगे और नंबर को फाइंड आउट करेंगे। तो यहाँ पर आप ऐड करोगे फर्स्ट एंड सेकेंड, तो आपका बनेगा x plus y is equal to six, x minus y equal to two, minus y plus y cancel out, तो two x is equal to eight, तो एक्स आपका कितना आ गया 4 आ गया। इसको हम पुट करेंगे इक्वेशन नंबर 1, तो पुट इन फर्स्ट, तो 4 plus y is equal to six, तो वाई आपका कितना आ गया 2 आ गया। तो जब आपके पास एक्स 4 आ गया वाई 2 आ गया, तो मतलब रिक्वायर्ड नंबर क्या बन गया एक्स प्लस टेन वाई, तो एक्स की वैल्यू निकली हमारी 4, ये आपका निकला 220, तो आंसर कितना आ गया 24। तो एक तो आपका नंबर निकल गया 24। अब हम इक्वेशन नंबर 1 और थर्ड को यूज़ करेंगे, तो यहाँ पर हम लिखेंगे ऐड फर्स्ट एंड थर्ड, तो x plus y is equal to six और minus x plus y is equal to two, add on करेंगे तो कैंसिल आउट, तो two y is equal to eight, तो वाई आपका कितना आ गया 4। पुट इन फर्स्ट, तो एक्स आपका कितना आ गया टू। तो यहाँ पर आप लिखोगे देयरफॉर रिक्वायर्ड नंबर क्या निकला, x plus ten y, x की वैल्यू कितनी है टू और ये आपका फोर्टी, तो आंसर कितना आ गया फोर्टी टू। अब यहाँ पर आपके दो पॉसिबिलिटी निकल गई, आइदर वो नंबर हमारा ट्वेंटी फोर हो सकता है या फिर वो हमारा क्या हो सकता है फोर्टी टू हो सकता है, क्योंकि यहाँ पर आपको बोला गया है कि how many such number are there. तो यहाँ पर आप लिखोगे therefore there are two such number forty two and twenty four. तो ये हो गया हमारा इस क्वेश्चन का सोल्यूशन। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट का और पार्ट देखिए, solve two by root x plus three by root y is equal to four by root y minus nine upon root y is equal to minus one. ये आपका रिडक्शन मेथड से सॉल्व होता है, तो ये आपका आउट ऑफ सिलेबस है, बट कई बच्चों को ये टॉपिक अगर समझ रहा है तो मैं क्वेश्चन आपको सॉल्व करके दिखा रहा हूँ कि ऐसे क्वेश्चन को आप कैसे सॉल्व करोगे। तो यहाँ पर आपको एक्स और वाई की वैल्यू को फाइंड आउट करना है। यहाँ पर अगर आप ध्यान से रखोगे तो इक्वेशन में जो आपके एक्स और वाई है वो आपके विद इन रूट है और फ्रैक्शन में है। आपको पता है कि वेरिएबल कभी भी डिनोमिनेटर में नहीं होता, तो यहाँ पर अगर आपका वेरिएबल डिनोमिनेटर में है तो यहाँ पर आपने क्या करना है, लेट कर लेना है वन बाई रूट एक्स को आपने ए और वन बाई रूट वाई को आपने लेट कर लिया बी, क्योंकि हम एक ए और बी की वैल्यू पहले फाइंड आउट करेंगे, देन उसके बाद हम एक्स की वैल्यू को ईजिली फाइंड आउट कर लेंगे। तो यहाँ पर आपकी इक्वेशन बनेगी two a plus three b is equal to two और four a minus nine b is equal to minus one. अब ऐसी इक्वेशन को सॉल्व करना आपको आता है, तो यहाँ पर हम एलिमिनेशन मेथड से ए और बी की वैल्यू को फाइंड आउट करेंगे। यहाँ पर आपको दे रखा है थ्री बी, यहाँ पर आपको दे रखा है नाइन बी, तो मैं इस इक्वेशन को मल्टीप्लाई करूँगा थ्री से और इसको मल्टीप्लाई करूँगा वन से, तो आपको बनेगा थ्री टू जा six a plus nine b बराबर है six, four a minus nine b is equal to minus one. अगर आप ध्यान से रखोगे तो they are already opposite sign, तो प्लस करेंगे, नो साइन चेंज, तो ये कैंसिल आउट। यहाँ पर आपका बन गया ten a is equal to five, तो ए आपका कितना निकल गया वन बाय टू। इसको हम किसी भी इक्वेशन में पुटअप कर सकते हैं, तो मैं इस इक्वेशन में पुट कर रहा हूँ। तो यहाँ पर आप लिखोगे two into one by two plus three b is equal to two, one plus three b is equal to two, तो three b is equal to one, तो बी आपका कितना आ गया वन बाय थ्री। ए और बी आपको पता चल गया, तो हम इसको डायरेक्टली इस इक्वेशन में पुटअप करेंगे, तो आपका बनेगा one by root x is equal to one by two, cross multiply किया तो रूट एक्स इसके बराबर आ गया टू के, स्क्वायरिंग बोथ साइड, तो एक्स आपका कितना आ गया फोर आ गया। One by root y is equal to one by three, तो क्रॉस मल्टीप्लाई किया तो root y is equal to three, तो स्क्वायरिंग बोथ साइड करके रूट कैंसिल आउट, तो वाई आपका कितना आ गया नाइन। तो ये हो गया हमारा final answer. Question number twenty nine, P A and P B are the tangent drawn to a circle of centre O from external point P. Chord A B make an angle of thirty degree with the radius at the point of contact. If the length of the chord is six centimetre, find the length of the tangent P A and the length of the radius O A. यहाँ पर आपको क्वेश्चन कह रहे हैं कि यहाँ पर आपकी दो टेंजेंट ड्रॉ हो रही हैं P and P B from external point P to a circle this, जिसका सेंटर क्या है ओ। ए बी हमारी क्या है कॉर्ड है जो क्या कर रहा है एक एंगल बना रहा है विद रेडियस के, और ये एंगल आपको कितना दे रखा है थर्टी डिग्री दे रखा है। यहाँ पर आपको फाइंड आउट करना है ए बी की लेंथ और ओ ए की लेंथ, और ए बी आपको कॉर्ड कितना गिवन है सिक्स सेंटीमीटर।
आपको पता है कि अगर ये हमारा पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट है तो सेंटर से टेंजेंट पे कितना एंगल बनाती है, 90 डिग्री बनाते हैं। ये आपको थ्योरम है आपकी 10.1। तो यहाँ पर हम लिखेंगे एंगल ओ ए पी आपको कितना गिवन है, 90 डिग्री। और रीज़न आप क्या मेंशन करोगे, angle between tangent and the radius at the point of contact. तो अगर ये पूरा एंगल 90 डिग्री है और ये 30 है तो हम P A B find out कर सकते हैं। तो पी ए बी आपका कितना आ गया, 90 degree minus of 30 that is equal to 60 degree. आपको पता है कि एक्सटर्नल पॉइंट से टेंजेंट क्या होती है, इक्वली लेंथ होती है। तो अगर पी ए बराबर पी बी है तो दोनों के अपोजिट एंगल्स भी क्या होंगे, बराबर होंगे। तो यहाँ पर आप लिखोगे एंगल पी ए बी बराबर angle P B A, because angle opposite to equal side of triangle. तो अगर ये 60 है तो ये भी कितना होगा, 60 डिग्री होगा। तो यहाँ पर आप लिखोगे P A B is equal to angle P B A is equal to 60 degree. अगर ये 60 है 60 तो एंगल सम प्रॉपर्टी से मैं ये एंगल भी फाइंड आउट कर सकता हूँ। तो यहाँ पर आप लिखोगे in triangle P A B angle P A B plus angle P B A plus angle A P B बराबर है 180 degree because of angle sum property. P A B 60, P B A 60, तो एंगल ए पी बी कितना आ गया, 60 डिग्री। और अगर तीनों के एंगल का सम अगर 180 डिग्री और तीनों एंगल अगर 60 60 डिग्री है तो मतलब दे आर इक्विलेटरल ट्रायंगल, तीनों की साइज भी क्या होंगी, बराबर होंगी। तो यहाँ पर लिखोगे triangle A P B is an equilateral triangle. तो पी ए बराबर है पी बी बराबर है ए बी के। तो अगर ए बी आपको गिवन है सिक्स, सिक्स सेंटीमीटर तो पी ए बी कितना होगा, 6 सेंटीमीटर। तो यहाँ पर लिखोगे ए बी बराबर 6 सेंटीमीटर, तो देयरफॉर पी ए बी आपका कितना आ गया, 6 सेंटीमीटर आ गया। तो ये हो गया हमारा फर्स्ट पार्ट। अब यहाँ पर आपको फाइंड आउट करना है ओ ए। तो यहाँ पर अगर आप फिगर को ध्यान से देखोगे तो ये हमारा क्या बन रहा है, परपेंडिकुलर, ये आपका क्या बन गया परपेंडिकुलर, ये आपका बन गया बेस और ये आपका बन गया हाइपोटेन्यूज। तो यहाँ पर हमें एक राइट एंगल ट्रायंगल को ड्रॉ करेंगे जिससे आपको इजीली पता चल जाएगा कि हमने कैसे कैलकुलेट किया। यहाँ पर लिखोगे ए, यहाँ पर आपका बन गया ओ, यहाँ पर आपका बन गया पी। ए पी आपको गिवन है 6 सेंटीमीटर, पी आपका एंगल गिवन है 30 डिग्री, ये आपका गिवन है 90 डिग्री और आपको ओ ए फाइंड आउट करना है। तो यहाँ पर हमने इसको क्या लेट कर लिया, एक्स। हमें ओ पी फाइंड आउट नहीं करना। यहाँ पर अगर हम ट्रिग्नोमेट्रिक का कंसेप्ट यूज़ करें तो पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले। और अगर आप ध्यान से देखो ये परपेंडिकुलर ये आपका बेस, तो हमारा ये थर्ड वाला पैटर्न यूज हो रहा है जो हमारा किसके बराबर होगा, टेन के। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं in triangle O A P tan P बराबर होगा O A upon A P के, और टेन पी आपको कितना गिवन है, 30 डिग्री। तो यहाँ पर आप लिखोगे tan 30 degree is equal to O A आपको गिवन है एक्स और ए पी कितना है 6। टेन थर्टी आपको पता है कितना होता है, वन बाई रूट थ्री बराबर है x upon six. Cross multiply करेंगे तो एक्स इज इक्वल टू कितना आ गया, six upon root three. Rationalise किया तो root three by root three, तो ये आपका बन गया टू रूट थ्री सेंटीमीटर। तो ये हो गया हमारा रेडियस और ये आपका निकल गया था हमारा लेंथ ऑफ द टेंजेंट। तो ये हो गया हमारा इस क्वेश्चन का सोल्यूशन। क्वेश्चन नंबर 29 का और पार्ट देखिए। Two tangent TP and TQ are drawn to a circle with centre O from an external point T. Prove that angle PTQ बराबर है ट्वाइस ऑफ एंगल OPQ। अगर हम फिगर के हिसाब से देखें तो यहाँ पर आपको एक सर्कल दे रखा है जिसका सेंटर क्या है, ओ है। फ्रॉम एक्सटर्नल पॉइंट टी से दो टेंजेंट ड्रॉ हो रही है इस सर्कल पर at point P and Q। तो यहाँ पर आपको प्रूव करना है एंगल पी टी क्यू बराबर है ट्वाइस ऑफ एंगल OPQ। अगर हम फिगर में देखें तो पी हमारा क्या है, पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट। तो आपको पता है कि पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट से जो अगर टेंजेंट ड्रॉ हो रही है तो सर्कल से अगर रेडियस से देखा जाए तो इस ये एंगल हमारा कितना होगा, 90 डिग्री होगा। तो यहाँ पर आप लिखोगे एंगल ओ पी टी बराबर है 90 degree because angle between the tangent and the radius at the point of contact. अब ये एंगल कैसे बना होगा, इन दोनों एंगल्स को मिलाकर। तो यहाँ पर आप लिखोगे एंगल ओ पी टी बराबर है angle O P Q plus angle Q P T, इन दोनों को एंगल को मिला के बनाए। अगर मैं इस एंगल को थीटा ले लेता हूँ, ओ पी टी कितना है 90 डिग्री, एंगल ओ पी क्यू नहीं पता, इसको आपने लेट कर लिया थीटा डिग्री, तो ये प्लस है तो वहाँ जाके माइनस, तो एंगल ओ पी क्यू कितना आ गया 90 माइनस थीटा डिग्री। तो इसको आपने मार्क कर लिया क्वेश्चन नंबर 1। तो मतलब इस पैटर्न की वैल्यू कितनी आ गई 90 माइनस थीटा। आपको बताया कि एक्सटर्नल पॉइंट से टेंजेंस क्या होती है, बराबर होती है। तो यहाँ पर आप लिखोगे पी टी बराबर है टी क्यू के, तो एंगल टी पी क्यू बराबर होगा एंगल टी क्यू पी के, because angle opposite to equal side of triangle. तो यहाँ पर हम, हम एंगल सम प्रॉपर्टी की वैल्यू को यूज़ करेंगे। तो in triangle P T Q angle P T Q plus theta degree plus theta degree is equal to 180 degree, because इन दोनों वैल्यू तो थीटा थीटा ही है क्योंकि दोनों एंगल्स बराबर है। तो एंगल पी टी क्यू बराबर है 180 डिग्री माइनस ऑफ 2 थीटा, दोनों में क्या कॉमन आ रहा है 2, तो बाहर कितना बच गया हमारा 90 डिग्री माइनस थीटा, और फ्रॉम फर्स्ट इक्वेशन 90 माइनस थीटा कितना रहा एंगल ओ पी क्यू, तो यहाँ पर लिख सकते हो twice of angle O P Q, और यहाँ पर रीजन लिख दोगे फ्रॉम फर्स्ट, और यही आपको क्या करना था प्रूफ। तो ये हो गया हमारा इस क्वेश्चन का solution. Question number 30, if 1 plus sine square theta बराबर है 3 sine cos, then prove that tan is equal to 1 और 1 बाई 2। यहाँ पर आपको एक पैटर्न दे रखा है 1 प्लस साइन स्क्वायर बराबर है 3 साइन कॉस, और आपको प्रूव करना है कि टेन की वैल्यू 1 और हाफ होगी। अब यहाँ पर अगर रिलेशन देखें तो साइन का रिलेशन होता है 1 माइनस कॉस स्क्वायर बराबर, बट यहाँ पर अगर 1 माइनस कॉस करेंगे तो ये साइन आपका रिमूव नहीं होगा, और यहाँ पर आपको फाइंड आउट करना है टेन की वैल्यू। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, टेन कैसे बनेगा, जब हम साइन को कॉस से डिवाइड करेंगे तभी तो हमारा टेन बनेगा।
और यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखें तो यहाँ पर एक साइन है तो हम इसको कॉस से डिवाइड करेंगे तो ये हट जाएगा, बट यहाँ पर हमारा दो साइन है तो जिस करके यहाँ पर हम डिवाइड करेंगे हर एक टर्म को साइन कॉस स्क्वायर से। तो dividing by cos square theta on both side, तो आपका बनेगा one by cos square plus sine square by cos square is equal to three sine cos upon cos square. One by cos square को लिख सकते हैं सेकेंड स्क्वायर, ये आपका बन गया टेन स्क्वायर। एक कॉस कट गया तो एक कॉस बच गया तो साइन बाई कॉस क्या बन गया टेन। आपको पता है कि identity one plus tan square किसके बराबर होगा, सेकेंड स्क्वायर के। तो यहाँ पर हम सेकेंड की जगह टेन डाल सकते हैं, तो यहाँ पर आपका बनेगा one plus tan square theta plus tan square is equal to three tan, tan tan two tan square minus three tan plus one बराबर है जीरो। अब ये आपकी क्वाड्रेटिक बन गई। तो यहाँ पर हम सबसे पहले लेट करेंगे टेन को मैंने मान लिया सपोज एक्स, तो हमारी इक्वेशन बन गई two x square minus three x plus one बराबर है जीरो। अब हम इस इक्वेशन को बाय टू मेथड से सॉल्व कर सकते हैं, आइदर क्वाड्रेटिक फॉर्मूला और मिडल स्प्लिट टर्म। तो इक्वेशन के नंबर काफ़ी छोटे हैं तो इस करके यहाँ पर हम इसको बाय मिडल टर्म से सॉल्व कर रहे हैं। तो यहाँ पर आप लिखोगे two x square minus two x minus x plus one बराबर जीरो। टू आपका कॉमन आ रहा है, एक्स कॉमन आ रहा है तो अंदर बचा आपका x minus one, minus one common आ रहा है तो अंदर क्या बचा एक्स माइनस वन। तो एक्स बराबर हो गया हाफ और एक्स बराबर हो गया वन। अब इसको यहाँ पर पुटअप करेंगे तो टेन कितना आ गया, एक वन बाई टू आ गया और टेन हमारा कितना आ गया, वन आ गया। और यही आपको क्या करना था, प्रूफ। तो ये हो गया हमारा इस क्वेश्चन का solution. Question number thirty one, the length of forty leaves of a plant are measure correct to nearest millimetre and the data obtained is represent in the following table. Find the average length of the leaf. Average length मतलब यहाँ पर आपको मीन कैलकुलेट करना है। और अगर आप यहाँ पर ध्यान से देखोगे डाटा आपका कॉन्टिन्यूस नहीं है, और यहाँ पर हम सबसे पहले क्या करेंगे, डाटा को सबसे पहले कॉन्टिन्यूस बनाएंगे, बिकॉज अगर आप यहाँ पर ध्यान से देखोगे तो अपर लिमिट आपकी कितनी है 126 और यहाँ पर आपको लोअर लिमिट कितनी दे रखी है 127। तो जब भी अगर आपका एक का डिफरेंस होंगे तो हम क्या करेंगे, लोअर लिमिट में 0.5 माइनस करेंगे और अपर लिमिट में हम 0.5 ऐड करेंगे। तो यहाँ पर आप लिख सकते हो lower limit is equal to minus of 0.5 और अपर लिमिट में 0.5 को क्या कर देंगे, ऐड ऑन कर देंगे, जिससे हमारा डाटा क्या हो जाएगा, कॉन्टिन्यूस हो जाएगा। तो इस क्वेश्चन को मैंने ऑलरेडी सॉल्व किया हुआ है, तो यहाँ पर मैं आपको पूरा प्रोसीजर बताऊंगा कि आप कैसे सबसे पहले डाटा को कॉन्टिन्यूस करोगे और देन उसके बाद कैलकुलेट करोगे बाय यूजिंग अज्यूम मेथड। तो स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पर आपको डाटा गिवन था लेंथ इन मिलीमीटर 1118 से 126, 127 से 135 और इसके रिस्पेक्ट में आपको फ्रीक्वेंसी गिवन थी। तो सबसे पहले आपने क्या किया, क्लास इंटरवल का डाटा कॉन्टिन्यूस किया। तो मैंने आपको भी बताया कि लोअर लिमिट में हम 0.5 माइनस करेंगे और अपर लिमिट में 0.5 ऐड करेंगे, जिससे हमारा डाटा क्या हो जाएगा, कॉन्टिन्यूस हो जाएगा। और आपको बताया कि जब हमारा क्लास इंटरवल आपको कॉन्टिन्यूस मिल जाए तो हम सबसे पहले क्या निकालते हैं, क्लास मार्क। क्लास मार्क क्या होता है, X I that is equal to Lower limit plus upper limit divide by two. तो हम इन दोनों को ऐड ऑन करेंगे और दो से डिवाइड करेंगे तो आपका आंसर कितना है वन ट्वेंटी टू। ऐसे हमने सारी वैल्यू को इजीली फाइंड आउट कर लिया। अब यहाँ पर मैं यहाँ पर मीन की वैल्यू को फाइंड आउट कर रहा हूँ by using assume mean method. तो यहाँ पर हम एक्स आई में से एक मिडल वैल्यू को एज्यूम करेंगे ए। तो सपोज मान लो मैंने 149 को ए लेट कर लिया क्योंकि हमारी मिडल वैल्यू है, क्योंकि इसके अबव तीन डाटा है और इसके बिलो भी तीन डाटा है, तो ये हमारा क्या बनेगा एक्स आई। अब हम नेक्स्ट पैरामीटर निकालेंगे डी आई। डी आई किसके बराबर होता है X I minus A. A मतलब ये, तो एक्स आई मतलब ये, तो 122 में से 149 के तो आपका कितना आ गया माइनस ट्वेंटी सेवन। वन थर्टी नाइन में से 131 में से अगर 149 जाएगा तो माइनस एटीन, वन फोर्टी में से 149 के तो माइनस नाइन। तो ऐसे रिस्पेक्ट में हमने डाटा निकाल लिया। अब नेक्स्ट प्रोसीजर होता है फ्रिक्वेंसी को मल्टीप्लाई करना होता है डी आई से, तो इसको मल्टीप्लाई किया तो आपका ये डाटा आ गया। और सबसे पहले हमने क्या कैलकुलेट किया sigma D I F I that is equal to minus eighty one, because हम पहले हम इस वैल्यू को ऐड ऑन करेंगे, फिर हम इन दोनों को ऐड ऑन करेंगे और इसमें से इसको क्या कर देंगे माइनस, तो आपका होल आंसर कितना आ गया माइनस एटी वन। अब आपको बताया गया अज्यूम मीन मेथड का फॉर्मूला क्या होता है, mean is equal to A plus sigma D I F I upon sigma F I. A की वैल्यू आपने लेट करी थी वन फोर्टी नाइन, तो यहाँ पर आप लिखोगे one forty nine. Sigma D I F I आपका कितना रहा नेगेटिव, तो minus eighty one upon total frequency कितनी है फोर्टी, तो यहाँ पर आप क्या करोगे फोर्टी। अब बच्चे क्या करते हैं पहले इसका एलसीएम लेंगे और कैलकुलेट करेंगे, बट गलत, वो आपका लेंथी मेथड है। आपने क्या करना है 149 को एज इट इज 81 को 40 से डिवाइड करो और जो आएगा उसको इसमें से क्या कर दो माइनस, तो ये आपका निकल गया average length of the data. और एक्स आई को आपको मैं दोबारा बता देता हूँ कि एक्स आई कैसे निकालोगे, lower limit plus upper limit divide by two. और अगर आपका डाटा कॉन्टिन्यूस नहीं है तो सबसे पहले उसे कॉन्टिन्यूस बनाओ, देन उसके बाद फर्दर सॉल्व करो। तो ये हो गया हमारे इस क्वेश्चन का solution. Motor boat whose speed is 18 kilometre per hour in still water, take 1 hour more to go 24 kilometre upstream than to return the downstream to the same spot. Find the speed of the stream. Question को स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले मैं आपको डाउनस्ट्रीम और अपस्ट्रीम का कंसेप्ट सिखाता हूँ। जैसे कि यहाँ पर आप फिगर में देख रहे हो, सपोज ये आपकी बोट है और आप इसको इस डायरेक्शन में चला रहे हो और जो स्पीड ऑफ स्ट्रीम है, जो आपका पानी की रफ्तार है, वो भी आपकी क्या है राइट हैंड साइड है। जब आप डाउन स्ट्रीम चला रहे होगे तो आपकी डायरेक्शन ऑफ द बोट और स्पीड ऑफ द स्ट्रीम की डायरेक्शन क्या होगी, सेम होगी, तो मतलब रफ्तार आपकी क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी। तो डाउन स्ट्रीम में आपका क्या होगा, दोनों स्पीड को आप क्या करोगे, ऐड ऑन करोगे, तभी आपका क्या होगा, टोटल स्पीड आपकी निकलेगी। तो u प्लस वी। अपस्ट्रीम में क्या होता है, जिस डायरेक्शन में आप बोट चला रहे हो उसकी डायरेक्शन क्या होगी, अपोजिट होगी स्पीड ऑफ द स्ट्रीम से। जैसे सपोज आप लेफ्ट हैंड डायरेक्शन में आप चला रहे हो और आपकी स्पीड जो पानी की रफ्तार है, जो स्पीड ऑफ द स्ट्रीम है, वो क्या हमारी राइट हैंड साइड है, तो मतलब वो दोनों आपस में अपोज करेंगे, तो आपको ज़्यादा आपको क्या लगाना पड़ेगा, फोर्स लगाना पड़ेगा। बस जो टोटल स्पीड आएगी वो क्या होगी, डिफरेंस आएगी, बिकॉज आप चल रहे हो इस डायरेक्शन में और आपका पानी की रफ्तार इस डायरेक्शन में, तो मतलब जो आपकी रफ्तार जो टोटल होगी वो दोनों का डिफरेंस होगा। तो अपस्ट्रीम में क्या होगा हमारा, यू माइनस वी होगा। यू हमारी होगी हमारी speed of the boat minus speed of the stream, V हमारा यहाँ पर है स्पीड ऑफ द स्ट्रीम, और यू हमारा होगा स्पीड ऑफ द बोट। तो ये आपको कंसेप्ट हमेशा हमें आपको पता होना चाहिए कि डाउन स्ट्रीम में हम क्या करते हैं और अपस्ट्रीम में हम क्या करते हैं। अगर हम यहाँ पर क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पर आपको क्या दे रखा है क्वेश्चन नंबर 32 में, यहाँ पर आपको स्पीड ऑफ द बोट दे रखी है 18 किलोमीटर पर आवर। तो यहाँ पर आप लिखोगे speed of the boat in still water, वो आपको दे रखी है 18 किलोमीटर पर आवर। यहाँ पर आपको कैलकुलेट करनी थी स्पीड ऑफ द स्ट्रीम, तो यहाँ पर हम लेट करेंगे एक्स किलोमीटर पर आवर। तो let the speed of the stream be x kilometre per hour. तो ये आपकी स्पीड ऑफ द स्ट्रीम है, ये आपकी speed of the boat in still water है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, स्पीड ऑफ डाउन स्ट्रीम और अपस्ट्रीम कैलकुलेट करेंगे। तो यहाँ पर आपका बनेगा स्पीड ऑफ बोट अपस्ट्रीम, तो ये आपका बनेगा 18 minus x kilometre per hour, और स्पीड ऑफ बोट डाउन स्ट्रीम ये आपका बनेगा 18 plus x kilometre per hour. अब यहाँ पर आपको टोटल डिस्टेंस कितना कवर करना है, 24 किलोमीटर। और अगर हम क्वेश्चन को दोबारा पढ़े तो यहाँ पर आपको क्या कह रहा है ये a motor boat whose speed is 18 kilometre per hour in still water take 1 hour more to go 24 kilometre stream than to return the downstream to the same boat. मतलब यहाँ पर आप लिखोगे time covered by upstream is 1 hour more than time covered by downstream. अब यहाँ पर टाइम की बात आ गई, बट टाइम हमें नहीं गिवन, तो हम टाइम को इन टर्म ऑफ डिस्टेंस और स्पीड के फॉर्म में लिख सकते हैं। आपको पता है कि स्पीड इज इक्वल टू क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन टाइम। तो अगर हमें टाइम की वैल्यू निकालें तो क्या होगा, डिस्टेंस अपॉन स्पीड होगा। अब अपस्ट्रीम का डिस्टेंस कितना है, हमें कितना डिस्टेंस कवर करना है, 24। तो यहाँ पर आप लिखोगे 24 अपॉन इसकी स्पीड कितनी है हमारी, 18 minus x is equal to 1 hour plus time covered by downstream, same distance cover करना है और इसकी स्पीड कितनी है, 18 प्लस एक्स। तो ये बन गई हमारी कंडीशन। अब इसको हम सॉल्व करेंगे। सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसको मूव करेंगे लेफ्ट हैंड साइड, तो आपका बनेगा 24 upon 18 minus x minus of 24 upon 18 plus x is equal to 1। इन दोनों का एलसीएम लिया, 24 आपने कॉमन लिया, तो अंदर आपको बचा 18 plus x minus 18 plus x whole divided by 18 का स्क्वायर माइनस ऑफ एक्स का स्क्वायर, बिकॉज यहाँ पर हमारा पैटर्न बन गया a minus b a plus b. 24 as it is, 18 से 18 कैंसिल आउट, तो यहाँ पर आपको बना टू एक्स, 18 का स्क्वायर कितना होगा 324, minus of x square is equal to one. Twenty four two जो आपका बनेगा forty eight x is equal to, ये चीज़ यहाँ डिवाइड है वहाँ जाके मल्टीप्लाई, तो minus of x square plus three twenty four, इन दोनों को मूव करेंगे लेफ्ट हैंड साइड, तो आपका बनेगा x square plus forty eight x minus of three twenty four बराबर है जीरो। तो ये आपकी बन गई क्वाड्रेटिक इक्वेशन। अब हम इसको सॉल्व करेंगे by using middle split term. यहाँ पर आपको थ्री ट्वेंटी फोर बनाना है with the help of forty eight. तो सबसे पहले हम फैक्टर्स निकालेंगे थ्री ट्वेंटी फोर के। टू वन जा टू, सिक्स जा टू जा एटी वन, थ्री ट्वेंटी सेवन, थ्री नाइन जा थ्री थ्री जा थ्री वन जा। यहाँ पर आपको फोर्टी एट बनाना है with the help of this. Three three जा नाइन, थ्री टू जा सिक्स, सिक्स नाइन जा फिफ्टी फोर और थ्री टू जा सिक्स, तो फिफ्टी फोर और सिक्स हमारा पैटर्न बन रहा है। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं x square plus fifty four x minus of six x minus three twenty four बराबर है जीरो। तो एक्स कॉमन आया तो अंदर आपका क्या बचा x plus fifty four, minus six common आया तो अंदर क्या बचा एक्स प्लस फिफ्टी फोर बराबर है जीरो। आइदर एक्स हमारा सिक्स हो सकता है और एक्स हमारा माइनस फिफ्टी फोर हो सकता है, बट नेगेटिव हमारी स्पीड नहीं हो सकती, तो जिस करके हमारा एक्स कितना आ गया, सिक्स आ गया। तो यहाँ पर आप लिखोगे therefore speed of the stream is equal to six kilometre per hour. तो ये हो गया हमारे इस क्वेश्चन का सोल्यूशन। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू का और पार्ट देखिए। Two water tap together can fill a tank in nine three by eight hours. The tap of larger diameter take ten hour less than the smaller one to fill the tank separately. Find the time in which each tap can separately fill the tank. यहाँ पर आपको दो टैप दे रखे हैं, एक का डायमीटर छोटा है और एक का डायमीटर बड़ा है, मतलब एक लार्जर टैप है और एक आपका स्मॉलर टैप है। ये दोनों टैप अगर अपना ओपन करते हैं तो वो पूरे टैंक को फिलअप कर रहे हैं nine three by eight hours में, और जो टैप ऑफ लार्जर डायमीटर है वो दस घंटे कम लगा रहा है अगर वो सेपरेटली फिल करेगा टैंक को। स्मॉलर वन दस घंटे ज़्यादा लगा रहा है और लार्जर वन टेन घंटे कम लगा रहा है। तो वो कह रहा है कि अगर मैं सेपरेटली अगर मैं टाइम निकालूं कि इस टैंक को फिलअप करने में अलग अलग कितना समय लगेगा दोनों को सेपरेटली, तो वो आपको कैलकुलेट यहाँ पर करना है। तो यहाँ पर हम सबसे पहले क्या करेंगे, लेट करेंगे। तो let the time taken by the smaller pipe to fill the tank is x hour. तो मतलब उसे एक्स आवर लग रहे हैं उस टैंक को फिलअप करने के लिए। और जो टाइम टेकन लग रहा है लार्जर पाइप, तो आपने क्वेश्चन में देखा कि उसको दस घंटे कम लग रहे हैं, तो अगर स्मॉलर को एक्स आवर्स लग रहे हैं तो लार्जर को दस घंटे उसमें से कम लगेंगे, तो उसको एक्स माइनस टेन आवर्स लग रहे हैं। अगर एक पूरे टैंक को फिलअप करने के लिए एक्स आवर लग रहे हैं तो एक घंटे में वो कितना कंप्लीट करेगा, तो वन बाई एक्स आवर्स करेगा, क्योंकि part of the tank fill by smaller pipe in one hour is one by x. जैसे सपोज मान लो एक आपके पास एक टैंक है, इसको फिलअप करने में कितने घंटे लग रहे हैं, तीन आवर्स लग रहे हैं। एक घंटे में कितना फिलअप करेगा, इस पूरे टैंक का वन थर्ड फिलअप कर देगा। बिकॉज अगर इस पूरे टैंक को फिलअप करने में तीन घंटे लग रहे हैं तो एक घंटे में उसने कितना फिलअप किया, इसका वन थर्ड फिलअप किया, तभी तो टोटल तीन घंटे लगे। तो ऐसे ही अगर स्मॉलर पाइप को पूरे टैंक को फिलअप करने में एक्स आवर्स लग रहे हैं तो वो एक घंटे में कितना फिलअप करेगा, वन बाई एक्स टर्म उसका टैंक का फिलअप कर देगा। ऐसे ही अगर लार्जर पाइप को एक्स माइनस टेन आवर्स लग रहे हैं तो वन आवर में वो कितना फिलअप करेगा, one by x minus ten. तो ये तो हो गया हमारे वन आवर्स की कंडीशन इन स्मॉलर पाइप और लार्जर पाइप। अब यहाँ पर आपको गिवन है कि अगर दोनों टैंक फिलअप हो रहे हैं in nine three by eight hours में, तो मतलब अगर ये मिक्स फ्रैक्शन है तो आपका क्या बन गया, seventy five upon eight hours by the both pipe fill up together. और अगर मैं इसका वन आवर्स में देखूँ तो कितना फिलअप करेगा, एट बाई सेवेंटी फाइव करेगा, बिकॉज इसका रेसिप्रोकल कर देंगे। अब दोनों टैंक को फिलअप करने में कितना समय लग रहा है, eight by seventy five in one hours. One hours का हमने यहाँ पर निकाला स्मॉलर का वन बाई एक्स और लार्जर का हमने निकाला one by x minus ten, तो मतलब दोनों का मिलाकर वो कितना करेगा, eight by seventy five term आपकी क्या कर देगा, पाइप को फिलअप कर देगा, टैंक को फिलअप कर देगा। अब यहाँ पर आपको एक्स कैलकुलेट करना है, तो हम इन दोनों टर्म को कैसे सॉल्व करेंगे, बाई टेकिंग एलसीएम। तो आपका बनेगा x multiply by x minus ten, x minus ten plus x बराबर है eight upon seventy five. X plus x two x हो गया, two x minus ten upon x into x minus ten is equal to eight upon seventy five. इन दोनों में टू कॉमन आ रहा है तो अंदर आपको बचेगा x minus five upon x into x minus ten is equal to eight upon seventy five. Equation को छोटा करने के लिए इसने इसको कैंसिल आउट किया। अब हम क्या करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई, तो seventy five times x minus five is equal to four x into x minus ten. अब हम इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो seventy five into x seventy five x minus seventy five multiply by five is equal to four x square minus forty x. Seventy five as it is, five five से ट्वेंटी फाइव, फाइव सेवन से thirty five, thirty seven is equal to four x square minus of forty x. इन दोनों टर्म को मूव करेंगे राइट हैंड साइड, तो आपको बनेगा four x square minus forty x minus of seventy five x plus three seventy five is equal to zero. Four x square minus minus plus, तो ये आपका बन गया one one five x plus three seventy five is equal to zero. अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, by using middle split term इसको फैक्टराइज करेंगे। तो सबसे पहले थ्री सेवेंटी फाइव को फोर से मल्टीप्लाई किया, फोर फाइव से ट्वेंटी, ट्वेंटी एट थर्टी, फोर से ट्वेल्व, फिफ्टीन। तो यहाँ पर आपको फिफ्टीन हंड्रेड बनाना है with the help of hundred and fifteen. तो अगर आप यहाँ पर ध्यान से देखो तो सौ इंटू पंद्रह करोगे तो पंद्रह सौ, और अगर इन दोनों को ऐड कर दोगे तो हमारा बन जाएगा वन वन फाइव। तो यहाँ पर आपके फैक्टर्स बन गए four x square minus of hundred x minus fifteen x plus three seventy five equal to zero. इन दोनों में आपका फोर एक्स कॉमन आ रहा है तो अंदर बचा आपका एक्स माइनस ट्वेंटी फाइव, यहाँ पर आपका फिफ्टीन कॉमन आया तो अंदर आपका बचा एक्स माइनस ट्वेंटी फाइव बराबर है जीरो।
तो फोर एक्स माइनस फिफ्टीन और एक्स माइनस ट्वेंटी फाइव बराबर है जीरो, तो एक एक्स आ गया आपका फिफ्टीन बाई फोर और एक एक्स आ गया आपका ट्वेंटी फाइव। अब इन दोनों वैल्यू को हम पुटअप करेंगे तो यहाँ पर आपका स्मॉलर टैप का टाइम कितना आ गया हमारा ट्वेंटी फाइव आवर्स और लार्जर टैप का टाइम आ गया आपका एक्स माइनस टेन मतलब ट्वेंटी फाइव माइनस टेन मतलब फिफ्टीन आवर्स। ये तो हो गया तब पॉसिबल जब हमारा एक्स वैल्यू ट्वेंटी फाइव है। अगर मैं फिफ्टीन बाई फोर लेते हैं तो अगर मैं इसको उसमें से माइनस करूँगा तो मेरा टर्म क्या हो जाएगी, नेगेटिव आ जाएगी, तो जिस करके इसको हम यूज़ नहीं करेंगे और हमारा आंसर क्या आएगा सिर्फ एक्स ट्वेंटी फाइव। दोबारा बता देता हूँ कि हमने इसको क्यों इग्नोर किया, बिकॉज अगर आप इसको x माइनस टेन करोगे तो ये आपकी नेगेटिव वैल्यू देगा और नेगेटिव में कभी टाइम नहीं होता, तो जिस करके हम सिर्फ एक्स की वैल्यू को ट्वेंटी फाइव कंसिडर करेंगे, जिसके बिहाफ में हम लार्जर टैप का टाइम निकाल लेंगे और स्मॉलर टैप का आपका निकल गया ट्वेंटी फाइव आवर्स और लार्जर टैप का टाइम कितना आ गया पंद्रह, जिससे वो सेपरेटली फिल करेगा टैंक को। तो ये हो गया हमारे इस क्वेश्चन का solution. Question number thirty three, state and prove BPD theorem. इस थ्योरम को मैंने ऑलरेडी प्रूव किया हुआ है, तो अगर आपने अभी तक इसका प्रूफ और नहीं सीखा है और ये थ्योरम क्या कहती है तो इस वीडियो का लिंक आप डिस्क्रिप्शन से ले सकते हो, जिसमें आपको पूरा आपको इजी एक्सप्लेनेशन से समझाया गया है कि बीपीडी थ्योरम क्या होती है और इसको हम कैसे प्रूव करते हैं। तो पूरा स्टेप आप ध्यान से समझ सकते हो इस वीडियो में। तो इसका बी पार्ट हम सॉल्व करेंगे। In the given figure angle C E F, angle C E F is बराबर है सी एफ ई के। F is a mid point of C D. Prove that A B upon B D बराबर है A E upon F D. तो ये आपको प्रूव करना है। अगर हम क्वेश्चन में देखें तो यहाँ पर आपको एक फिगर गिवन है जिसमें आपको गिवन है एंगल सी ई एफ बराबर है सी एफ ई के, ये दोनों एंगल्स आपके बराबर हैं और F is a mid point of D C. यहाँ पर आपको प्रूव करना है कि A B upon B D बराबर है A E upon F D के, मतलब जी ई को आपको प्रूव करना पड़ेगा एफ डी के बराबर, तभी हम जी ई की जगह रिप्लेस कर देंगे एफ डी को। तो यहाँ पर आपको सिर्फ F is a mid point दे रखा है, तो मैंने क्या किया यहाँ पर कंस्ट्रक्शन करी, बी के पैरेलल एक लाइन ड्रॉ कर दी D G from point D से। अब ये कंस्ट्रक्शन क्यों करी, बिकॉज आपको पता है कि जब दो लाइंस अगर पैरेलल होंगे एक ट्रायंगल में तो हम बीपीडी थ्योरम लगा सकते हैं और दो साइज आपकी क्या हो जाएंगी, प्रोपोर्शन हो जाएंगी। तो अगर आप यहाँ पर ध्यान से देखो D G parallel B, D G parallel B E by construction, और ये कौन सी ट्रायंगल बन रही है, इन ट्रायंगल ए बी ई। तो by BPD theorem A B upon B D बराबर हो गया ए ई अपॉन जी ई के, क्योंकि आपको पता है कि साइज क्या हो जाएंगी, प्रोपोर्शन हो जाएंगी। तो A B upon B D बराबर हो गया ए ई अपॉन जी ई के। तो ये हो गया हमारा इक्वेशन नंबर वन। यहाँ पर आपको बोला गया है कि F is the mid point of D C. तो मतलब डी एफ किसके बराबर होगा, एफ सी के बराबर होगा। इसको मार्क कर ली इक्वेशन नंबर टू। और यहाँ पर आपको गिवन है एंगल सी एफ ई बराबर है एंगल सी ई एफ के, और अगर आपके अपोजिट एंगल्स बराबर है तो उसके अपोजिट साइज भी क्या होंगी, बराबर होंगी। तो यहाँ पर आप लिख सकते हो सी एफ बराबर है सी ई के। Side opposite to equal angle of triangle are equal. तो ये आपने एक और रिलेशन फाइंड आउट कर लिया। अगर आप यहाँ पर ध्यान से देखो तो ये कि आपका ट्रायंगल बन रहा है, अगर पूरी साइज पैरेलल हो सकती है तो छोटी भी साइज पैरेलल हो सकती है। तो हम इन ट्रायंगल को कवर अप करेंगे। तो यहाँ पर आप लिखोगे in triangle C D G by B P T theorem D F किसके बराबर आ गया, एफ सी के, और जी ई किसके बराबर आ गया, ई सी के। बट डी एफ और एफ सी क्या है हमारे मिड पॉइंट है, डी एफ और एफ सी क्या है बराबर है, तो ये दोनों की जगह मैं वन लिख सकता हूँ बिकॉज ये दोनों के आपस में कैंसिल आउट हो जाएंगे। तो अभी हमने इन ट्रायंगल डी सी जी से रिलेशन एक फाइंड आउट किया बाय यूजिंग बीपीटी थ्योरम कि डी एफ बराबर हो गया एफ सी के और जी बराबर हो गया ई सी के। But from first D F किसके बराबर था, एफ सी के, because F is a mid point. तो इसको हम यहाँ पर रिप्लेस करेंगे तो वन इज इक्वल टू किसके बराबर आ गया, जी बाई ई सी के। तो मतलब जी ई किसके बराबर आ गया, सी ई के बराबर आ गया। अब जी ई बराबर हो गया सी ई के और सी ई किसके बराबर है, सी एफ के। तो from A and B relation, ये हमारा बी रिलेशन है। और अभी हमने पहले यहाँ पर निकाला था कि जब हमारे एंगल्स बराबर होंगे तो उसके अपोजिट साइज भी बराबर होंगी। तो ये हमारा क्या है, ए रिलेशन। और अगर हम ए और बी को रिलेशन को देखें कि सी एफ बराबर है सी ई के और जी ई बराबर है सी ई के, तो जी ई किसके बराबर हो जाएगा, सी एफ के बराबर हो जाएगा। तो ये हमारा एक और रिलेशन क्रिएट हो गया। बट सी एफ किसके बराबर है, एफ डी के, because F is a mid point. But F C किसके बराबर है, डी एफ के। तो यहाँ पर मैं सी एफ की जगह डी एफ रिप्लेस कर सकता हूँ, तो जी ई किसके बराबर आ गया, डी एफ के बराबर आ गया। और यही चीज़ आपको चाहिए थी बिकॉज यहाँ पर अगर हम फ्रॉम फर्स्ट इक्वेशन देखें, फर्स्ट इक्वेशन आपको क्या कह रही है कि A B upon B D बराबर है ए ई अपॉन जी ई के, और इस जी ई की जगह मैं डी एफ को रिप्लेस करूँगा, वही चीज़ हमें प्रूव करनी है। तो यहाँ पर आप लिखोगे A B upon B D is equal to A E upon D F, और यही चीज़ आपको प्रूव करनी थी। तो ये हो गया हमारे इस क्वेश्चन का solution. Question number thirty four, water is flowing at a rate of 15 kilometer per hour through a pipe of diameter 14 centimeter into a cuboidal pond which is 50 meter long and 44 meter wide. In what time will the level of the water in pond rise by 21 centimeter?
यहाँ पर आपको क्वेश्चन कह रहा है कि एक आपके पास पॉन्ड है जिसकी शेप क्या है, क्यूबॉइडल, और एक पाइप है जिसका डायमीटर कितना दे रखा है, 14 सेंटीमीटर, उसमें से पानी आ रहा है at the rate of 15 kilometre per hour. तो वो कह रहा है कि कितने समय में उस पॉन्ड में जो वाटर का राइज हो जाएगा वो 21 सेंटीमीटर हो जाएगा। तो वो आपको ड्यूरेशन आपको यहाँ पर फाइंड आउट करनी है, और कितनी रफ्तार से पानी आ रहा है एक घंटे में वो भी यहाँ पर आपको कैलकुलेट करना है। तो सबसे पहले हमने यहाँ पर सबकी डायमेंशन यहाँ पर मेंशन करी। तो अगर आप यहाँ पर ध्यान से देखोगे तो लेंथ ऑफ द पॉन्ड आपको कितना दे रखा है, 15 metre, width of the pond आपको कितना दे रखा है, 44 मीटर, और कितना आपको पानी राइज करना है वो आपकी हाइट कितनी दे रखी है, 21 सेंटीमीटर। बिकॉज यहाँ पर आपका जो पॉन्ड का जो शेप है वो क्या है हमारा, क्यूबॉइडल है, तो यहाँ पर आपको लेंथ, ब्रेथ और हाइट निकालनी पड़ेगी। तो तीनों आपको यहाँ पर गिवन है। तो सबसे पहले हमने क्या निकाला, volume of the water, because ये कौन सी शेप में है, क्यूबॉइडल शेप में। और आपको पता है कि क्यूबॉइड का फॉर्मूला क्या होता है, length into breadth into height. तो यहाँ पर हमने वैल्यू पुटअप करी तो हमारा आंसर कितना आ गया, 462 मीटर क्यूब। ये तो हो गया हमारा क्यूबॉइडल पॉन्ड। अब पानी किस में से आ रहा है, एक सिलेंड्रिकल पाइप में से आ रहा है, तो उसका हम पहले डायमीटर आपको कितना रखा है, 14 सेंटीमीटर, तो रेडियस कितनी होगी, हाफ होगी। तो सबसे पहले हमने यूनिट को कन्वर्ट किया मीटर में। अब आपको पता है कि इसका एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन कितना होगा, पाई आर स्क्वायर, बिकॉज जो आपका रेक्टेंगुलर पाइप है उसका जो अगर मैं इसका फ्रंट पेज देखूं, अगर मैं उसका ओपन टॉप व्यू देखूं तो वो हमारा क्या होगा, सर्कुलर होगा, और सर्कल का एरिया क्या होता है, पाई आर स्क्वायर. तो यहाँ हमारी वैल्यू कितनी आ गई, 154 अपॉन 10,000। बट उस पाइप में से कितनी रफ्तार से पानी आ रहा है, 15,000 मीटर पर आवर से आ रहा है, मतलब 15 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से उस पाइप में से पानी आ रहा है और कहाँ पर जा रहा है, पॉन्ड में जा रहा है। तो यहाँ पर आपने देखा कि the rate at which the water is flowing through the pipe is height is equal to 15 kilometre per hour, because अगर ये आपका पाइप है, अगर यहाँ से आ रहा है तो ये इसकी क्या कहलाएगी, हाइट कहलाएगी, बिकॉज यहाँ से वो गिर रहा है और यहाँ पर पॉन्ड में जा रहा है, जो हमारा किस शेप में है, क्यूबॉइडल शेप में। तो यहाँ पर आपको हाइट कितने है, 1500, तो यहाँ पर आपकी हाइट कितनी बन गई, 15,000 मीटर पर आवर। तो volume water flowing in 1 hour कितना होगा, area into height, because area of cross section आपका पाइप का ऑलरेडी आप निकाल चुके हो। इसको अगर हम हाइट से निकालेंगे तो टोटल वॉल्यूम आ जाएगा आपका पाइप का, बिकॉज पाइप आपका शेप किस शेप में है, सिलेंड्रिकल शेप में है। हाइट आपकी कौन सी होगी, जिस फ्लो में वो फ्लो कर रहा है, तो वही आपकी हाइट मानी जाएगी, क्योंकि वो डिस्टेंस कवर हो रहा है। तो 154 अपॉन 10,000 इंटू 15,000, तो जीरो से जीरो सारे कैंसिल आउट, तो यहाँ पर आपका कितना आ गया, 231 मीटर क्यूब। बट यहाँ पर आपको कैलकुलेट करना है कि कितने समय में वो टैंक फिलअप हो जाएगा। तो किसमें से पानी आ रहा है, पानी आ रहा है आपका सिलेंड्रिकल टैंक पाइप में से, और किस में जा रहा है, पोन में जा रहा है। तो जिसमें से आ रहा है तो उसको हमेशा इसमें डिवाइड करते हैं। तो यहाँ पर आप लिखोगे वॉल्यूम ऑफ द पॉट जो आपका क्यूबॉइडल शेप है upon volume water flowing in 1 hour, तो आपका कितना आ गया, 2 आवर्स। मतलब 2 घंटे में आपका पूरा क्यूबॉइडल पॉन्ड आपका फिलअप हो जाएगा अगर उसकी रफ्तार कितनी होगी, 15 किलोमीटर पर आवर होगी। अब क्वेश्चन कह रहा है कि अगर मैं 21 सेंटीमीटर की जो हाइट आपने राइज करी 2 आवर्स में, अगर मैं उसे 1 आवर्स में ही कंप्लीट करना चाहूँ तो मेरी रफ्तार कितनी होगी। तो जितनी आपकी रफ्तार थी उसको हम क्या कर देंगे, टाइम से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो पहले आपके कितनी थी, 15 किलोमीटर पर आवर। अगर मैं 15 किलोमीटर पर आवर को अगर 2 से मल्टीप्लाई कर दूंगा तो मतलब मैं सेम जो राइज आपको 21 सेंटीमीटर चाहिए था तो वो आपको मिल जाएगा। तो हमने क्या किया यहाँ पर 15,000 को सिर्फ 2 से मल्टीप्लाई किया तो आपका कितना आ गया, 30,000, that means 30 kilometre per hour. मतलब एक घंटे में अगर आपको सेम हाइट को राइज करना है तो आपको कितनी रफ्तार से पानी को फ्लो करना पड़ेगा, 30 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से आपको फ्लो करना पड़ेगा, तभी आप 1 आवर में उतनी राइज कर पाओगे और अटेन कर पाओगे उतनी हाइट को। तो ये हो गया हमारा इस क्वेश्चन का सोल्यूशन। क्वेश्चन नंबर 34 का और पार्ट देखिए। A tent is in the shape of cylinder surmounted by conical top. If the height and radius of the cylindrical part are 3 and 14 respectively, and the total height of the tent is 13.5, find the area of the canvas required for making the tent, keeping a provision of 26 meter square of canvas for stitching and wastage, and also find the cost of canvas to be purchased at the rate of rupees 500 per meter square. यहाँ पर आपको एक टेंट दे रखा है जिसमें आपको एक सिलेंडर दे रखा है सरमाउंटेड बाय कॉनिकल टॉप, और total height of the tent आपको गिवन है 13.5 मीटर, और रेडियस ऑफ सिलेंड्रिकल टेंट आपको दे रखी है 14 मीटर, और ये बिल्कुल सरमाउंटेड है तो मतलब दोनों की जो रेडियस होगी सेम होगी, और हाइट ऑफ द सिलेंडर आपको दे रखा है 3 मीटर। तो मतलब अगर मैं कोन की हाइट निकालना चाहूँ तो मैं टोटल टेंट की हाइट में से सिलेंडर की हाइट को क्या करूँगा, माइनस, तभी तो मेरी कॉनिकल पार्ट की हाइट आ जाएगी। आपको बताइए कि स्लेंट हाइट क्या होती है, under root of S square plus R square. तो यहाँ पर हमने by putting the value of height and radius, तो मैंने यहाँ पर क्या कर दी, एल की वैल्यू फाइंड आउट कर ली। अब आपको बताया कि इसका टोटल एरिया फाइंड आउट करना है, तो टोटल एरिया मतलब curve surface area of cylinder plus curve surface area of cone. तो इस करके हम इंडिविजुअली दोनों के कर्व सरफेस एरिया को निकालेंगे और दोनों को ऐड ऑन कर देंगे। तो यहाँ पर हमने सबसे पहले क्या निकाला, C S A of cylinder two pi R H, तो वैल्यू पुटअप करी तो हमारा कितना आ गया 264 मीटर स्क्वायर। देन उसके बाद आप C S A of conical portion निकालोगे pi R L, because L आप ऑलरेडी निकाल चुके हैं, रेडियस आपको 14 दे रखी है, तो आपका कितना आ गया 7 सेंटीमीटर स्क्वायर आ गया। टोटल सरफेस एरिया क्या होगा, C S A of cylinder plus C S A of cone, तो दोनों को ऐड ऑन किया तो कितना आ गया 1034 मीटर स्क्वायर। तो ये तो हो गया आपका टोटल एरिया। बट उसने बोला कि स्टिचिंग और मार्जिन के लिए उसने 26 मीटर स्क्वायर वेस्टेज करी, तो इसको भी तो इसमें क्या करोगे, ऐड करोगे, क्योंकि उसने बोला कि टोटल एरिया ऑफ कैनवस कितना कपड़ा उसका लगा, तो इस करके टोटल एरिया जो उसने यूज़ किया वो प्लस जितना उसके अंदर स्टिचिंग और वेस्टेज हुई वो भी तो कंसिडर किया जाएगा। तो इस करके area of canvas to be purchase कितना हो गया 1060 मीटर स्क्वायर हो गया। ये कैसे आया, जब मैं 1034 में 26 को क्या करूँगा, ऐड ऑन करूँगा, तभी मेरा टोटल एरिया आ जाएगा। तो ये तो हो गया total area of the canvas. But यहाँ पर आपको cost of area of canvas भी निकालनी है। 1 मीटर स्क्वायर एरिया के लिए वो कितनी कॉस्ट कर रहा है, 500 कॉस्ट कर रहा है, तो मतलब 1060 मीटर स्क्वायर के लिए कितनी कॉस्ट करेगा, तो मैं इसको 500 से मल्टीप्लाई कर दूंगा तो आपका कितना आ जाएगा 5,30,000 रुपीज़। मतलब इतनी वो कॉस्ट लेगा जब वो इतना एरिया ऑक्यूपाई करेगा और एक टेंट बनाएगा। तो ये हो गया हमारे इस क्वेश्चन का solution. Question number 35, the median of the following data is 50, find the value of P and Q. If the sum of all frequencies 90, also find the mode. यहाँ पर आपको एक टेबल दे रखा है जिसमें आपको मार्क्स ऑब्टेन दे रखे हैं और उसके रिस्पेक्ट में आपको नंबर ऑफ स्टूडेंट्स दे रखे हैं। यहाँ पर आपको मिसिंग वैल्यू फाइंड आउट करनी है पी एंड क्यू की, और यहाँ पर आपको मीडियन गिवन है और आपको फाइंड आउट करना है मोड।
तो सबसे पहले हम क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी को फाइंड आउट करेंगे, बिकॉज आपको पता है कि मीडियन के फॉर्मूले में हमें सी एफ की वैल्यू को पुटअप करना होता है। तो यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ कि क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी कैसे कैलकुलेट करते हैं। तो यहाँ पर आपको इंटरवल के रिस्पेक्ट में आपको नंबर ऑफ स्टूडेंट्स दे रखे हैं, फ्रिक्वेंसी आपको गिवन दे रखी है। तो सबसे पहले आपने करना क्या है, जो आपकी फर्स्ट टर्म है उसको आपने एज इट इज़ लिख देना है पी। पी में आपने नेक्स्ट वाली फ्रिक्वेंसी को ऐड ऑन कर देना है fifteen plus P. Fifteen plus P में अगर आप ट्वेंटी फाइव ऐड करोगे तो आपका कितना आएगा फोर्टी प्लस पी। फोर्टी में अगर ट्वेंटी ऐड करोगे तो sixty plus P. Sixty plus P में अगर क्यू ऐड करोगे तो sixty plus P plus Q, तो इसमें ऐड किया तो sixty eight plus P plus Q, तो ये आपका क्या बन गया seventy eight plus P plus Q. ये तो हो गया आपका टोटल फ्रिक्वेंसी। बट यहाँ पर आपको गिवन है टोटल फ्रिक्वेंसी आपको कितनी गिवन है नाइन्टी, तो मतलब ये तीनों टर्म इसके बराबर आ सकती है बिकॉज टोटल सम आपका नाइन्टी आ रहा है, बट पी और क्यू हमें नहीं पता अभी कितना है, तो मतलब इन तीनों को हम इसके बराबर रख सकते हैं। तो एक इक्वेशन तो आपकी बन गई P plus Q plus seventy eight is equal to ninety, seventy eight वहाँ जाके माइनस, तो यहाँ पर आपका टर्म बन गया P plus Q is equal to twelve. तो ये बन गई हमारी equation number one in term of P and Q. तो ये तो हमने directly sum of the all frequency के रिस्पेक्ट से हमने एक रिलेशन फाइंड आउट कर लिया P plus Q is equal to twelve. But यहाँ पर आपको मीडियन गिवन है फिफ्टी। फॉर्मूले की बात करें तो फॉर्मूला आपका क्या होता है L plus N by two minus C F upon F into H. What is L? Lower limit of median class. N मतलब total number of frequency, C F मतलब cumulative frequency of preceding median class, F होता है हमारा frequency of median class, H होता है हमारा क्लास साइज। बट यहाँ पर आपको मीडियन कितना गिवन है, मीडियन आपको गिवन है फिफ्टी। तो अगर हम इंटरवल में देखें तो फिफ्टी हमारा कहाँ पर है, फोर्टी से फिफ्टी और फिफ्टी से सिक्सटी है। फोर्टी से फिफ्टी का मतलब होता है कि फोर्टी और फिफ्टी के बीच में लाई करना और फिफ्टी इंक्लूड नहीं होना। बट फिफ्टी से सिक्सटी का मतलब होता है कि फिफ्टी इंक्लूड होगा, तो मतलब मीडियन अगर आपका फिफ्टी है तो हमारा मीडियन क्लास क्या होगी, ये वाली होगी, ना कि ऊपर वाली होगी। तो ये हमने कैलकुलेट कर लिया मीडियन क्लास। अब मीडियन क्लास अगर आपको पता चल गया तो हम इन सारे पैरामीटर को इजीली फाइंड आउट कर सकते हैं। तो यहाँ पर अगर आप ध्यान से रखोगे तो लोअर लिमिट आपकी क्या बनेगी, फिफ्टी बनेगी। एन बाई टू अगर हम निकालें तो टोटल फ्रिक्वेंसी कितनी है, नाइन्टी, तो नाइन्टी को टू से डिवाइड करो कितना आ गया forty five. Cumulative frequency of preceding class कितना है, फोर्टी प्लस पी। अगर हम फ्रिक्वेंसी की बात करें तो फ्रिक्वेंसी आपकी दे रखी है ट्वेंटी, और क्लास साइज अगर देखें तो टेन का क्लास साइज है because sixty minus fifty, H हमारा कितना आ गया, टेन आ गया। अब इन सारी वैल्यू का यहाँ पर पुटअप करेंगे और मीडियन की हेल्प से पी और क्यू के टर्म में एक रिलेशन फाइंड आउट करेंगे। तो वन बाय वन इस वैल्यू को पुटअप करते हैं तो मीडियन आपको दे रखा है फिफ्टी, एल आपका निकला fifty plus N by two आपका कितना है forty five minus of C F आपका कितना है फोर्टी प्लस पी, फ्रिक्वेंसी आपको गिवन है ट्वेंटी इंटू एच। फिफ्टी से फिफ्टी कैंसिल हो तो यहाँ पर आपका बन गया zero, forty five minus forty minus of P upon twenty into H, H आपको कितना गिवन है जीरो टेन, तो जीरो से जीरो कैंसिल आउट, टू यहाँ डिवाइड वहाँ जाके मल्टीप्लाई, तो टू इंटू जीरो जीरो, तो zero is equal to five minus of P, तो पी आपका कितना निकल गया, फाइव निकल गया। अगर पी की वैल्यू निकल गई तो यहाँ पर हम फ्रॉम फर्स्ट इक्वेशन क्यू की वैल्यू को निकाल सकते हैं। तो यहाँ पर आप लिखोगे five plus Q is equal to twelve, तो क्यू आपका कितना निकल गया, सेवन निकल गया।
अब पी भी आपको पता चल गया, क्यू भी आपको पता चल गया। तो यहाँ पर हम दोबारा उस टेबल को देखेंगे। तो अगर हम यहाँ पर टेबल को ध्यान से देखें, बिकॉज अब आपको मोड फाइंड आउट करना है। अब पी आपका निकल गया 5 और क्यू आपका निकल गया 7। अब यहाँ पर आपको निकालना है मोड। मोड होता है कि हाईएस्ट फ्रिक्वेंसी, और अगर हम यहाँ पर हाईएस्ट फ्रिक्वेंसी देखें तो हाईएस्ट फ्रिक्वेंसी हमारी 25 वाली, तो मतलब ये हमारी क्या कहलाएगी, मॉडल क्लास कहलाएगी। आपको पता है कि मोड का फॉर्मूला क्या होता है, mode is equal to L plus F one minus F zero twice of F one minus F zero minus of F two multiply by H. यहाँ पर हम वैल्यू पुटअप करेंगे, कितनी होगी आपकी 40 plus frequency of modal class कितना होगा आपका 25 minus frequency of preceding modal class कितना होगा 15 अपॉन 2 इंटू ट्वेंटी फाइव आपका बन गया 50 माइनस 15 माइनस ऑफ 20 और इंटू क्लास साइज कितना आपका 10। तो यहाँ पर आपने कैलकुलेट किया तो 40 प्लस यहाँ पर आपका बन गया 10 अपॉन 35 15 इंटू 10, 5 3 जा 2 जा, तो ये आपका बन गया 40 प्लस ट्वेंटी बाई थ्री, तो 6.6, तो मतलब 46.66 आपका क्या निकल गया, मोड निकल गया। तो ये हो गया हमारे इस क्वेश्चन का solution. It is based on case study based question. तो Manpreet Kaur is the national record holder for women in the shot put discipline. Her throw of 18.86 meter at the Xi'an Grand Prix in 217 is the biggest distance for an Indian female athlete. Keeping her a role model, Sanjeeta is determined to earn gold in Olympic on a day. Initially, her throw reached 7.56 meter only. Being an athlete in school, she regularly practiced both in the morning and in the evening and was able to improve the distance by 9 centimeter every week. During the special camp for 15 days, she started with 40 throws and every day kept increasing the number of throws by 12 to achieve the remarkable progress. तो फर्स्ट क्वेश्चन आपको कह रहा है how may throw Sanjeeta practice on 11 day of the camp. यहाँ पर अगर आप ध्यान से रखो तो इस क्वेश्चन का स्टेटमेंट कहाँ से मिलेगा, यहाँ से, during the special camp, because during the special camp for 15 days इसने स्टार्ट किया 40 थ्रो से, मतलब फर्स्ट डे वो 40 थ्रो लगा रही है और हर बार वो इंक्रीज कर रही है बाय 12 से, मतलब अगर आज वो 40 थ्रो करेगी तो नेक्स्ट डे वो 52 थ्रो करेगी। तो मतलब वो कह रही है कि अगर 11 डे में उसने कितने थ्रो कर दिए होंगे, तो ये आपको फर्स्ट पार्ट में आपको बताना है। तो मतलब यहाँ पर आपको फर्स्ट टर्म आपको कितनी दे रखी है 40, डी आपका निकला 12, बिकॉज हर बार वो कितना इंक्रीज कर रही है 12 कर रही है। और यहाँ पर उसने बोला गया कि how may throw Sanjeeta practice on 11 day, तो मतलब एन आपको कितना दे रखा है 11 दे रखा है। तो मतलब यहाँ पर आपको क्या निकालना है ए इलेवन। तो आपको पता है कि ए पी का फॉर्मूला क्या होता है, A plus N minus one D, A की वैल्यू कितनी है 40 प्लस एन आपका कितना है 11 माइनस 1, डी आपका कितना है 12।
तो फोर्टी प्लस वन ट्वेंटी, तो ये आपका कितना आ गया वन सिक्सटी। तो मतलब वो अपने टोटल वन सिक्सटी थ्रो करेगी ग्यारह दिन तक। तो ये हो गया हमारा फर्स्ट पार्ट का सोल्यूशन। सेकंड पार्ट क्या कह रहे हैं, what would be Sanjeeta throw distance at the end of six week. यहाँ पर करेक्शन है, यहाँ पर मंथ नहीं है, यहाँ पर आपको निकालना है at the end of six week. At the end of six week मतलब सिक्स वीक तक, तो मतलब वो सातवें वीक तक पूछ रहे हैं, तो मतलब एट द एंड मतलब छठवां वीक भी पूरा कंप्लीट हो रहा है, तो मतलब पहले छः दिन छः वीक का आपको बताना है, तो मतलब इसमें सिक्स वीक भी काउंटेबल है। तो बच्चे यहाँ पर सोचेंगे कि ए सिक्स निकालना है, ए सिक्स नहीं निकालना। यहाँ पर अगर आपके एन की वैल्यू सिक्स है तो यहाँ पर आपको एन माइनस वन भी आपको सिक्स ही लेना है, बिकॉज उसने बोला गया है कि कितना वो थ्रो डिस्टेंस करेगी at the end of six week, because वो अगर स्टार्टिंग में अगर अपना थ्रो कर रही है तो उसने पहले कितना भेजा सेवन पॉइंट फिफ्टी सिक्स मीटर, और वो हर बार एवरी वीक कितना डिस्टेंस इंक्रीज कर रही है नाइन सेंटीमीटर। तो यहाँ पर हम at the end of six week का निकालना है, तो यहाँ पर आपको ए सेवन निकालना है। ए सेवन मतलब सिक्स वीक तक का आपको पूरा फाइनल डिस्टेंस आपको फाइंड आउट करना है कि उसने कितना डिस्टेंस कवर अप किया है। ए आपको दे रखा है seven point five six metre, D वो हमेशा कितना इंक्रीज कर रही है नाइन सेंटीमीटर, बट यहाँ पर आपको दे रखा है मीटर में, यहाँ आपको दे रखा है सेंटीमीटर, तो इसको यूनिट चेंज करेंगे तो नाइन अपॉन हंड्रेड मीटर। अब यहाँ पर आपको कितने वीक का निकालना है सिक्स वीक का, बट यहाँ पर आपका सिक्स वीक क्या होगा काउंटेबल होगा। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे फॉर्मूला लिखेंगे, तो A N is equal to A plus N minus one D, और एन माइनस वन ये आपका क्या बनेगा पूरा सिक्स ही आपने यूज़ करना है पूरा का पूरा, बिकॉज उसने बोला है कि at the end of six week तक आपको कितना डिस्टेंस उसने कवर अप किया। तो यहाँ पर हम पूरा यूज़ करेंगे, तो यहाँ पर ए की वैल्यू कितनी है seven point five six plus N minus one की जगह हम सिक्स डाल देंगे, और डी आपको दे रखा है नाइन अपॉन हंड्रेड, तो आपका निकल गया seven point five six, six nine या फिफ्टी फोर मतलब पॉइंट फाइव फोर, इन दोनों को ऐड करोगे तो आपको कितना आएगा एट पॉइंट वन मीटर। तो मतलब Sanjeeta throw distance at the end of six week कितना होगा एट पॉइंट वन मीटर। तो ये हो गया हमारा सेकंड पार्ट का सोल्यूशन। पार्ट नंबर टू का और पार्ट देखिए, when will she be able to achieve a throw of eleven point sixteen metre, मतलब कितने हफ्तों में वो इलेवन पॉइंट सिक्सटीन मीटर तक अपना डिस्टेंस थ्रो कर पाएगी। तो यहाँ पर आपको नंबर ऑफ वीक्स आपको कैलकुलेट करना है। तो अगर हम क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पर आपको फर्स्ट टर्म गिवन है ए बराबर है seven point fifty six metre, D आपको गिवन है नाइन सेंटीमीटर, तो इस करके इसको मीटर में कन्वर्ट किया। यहाँ पर आपको नंबर ऑफ वीक्स निकालने हैं और एन आपको कितना दे रखा है इलेवन पॉइंट सिक्सटीन मीटर। तो यहाँ पर हम एन का फॉर्मूला यूज़ करेंगे, एन बराबर है A plus N minus one D, A N आपका इलेवन पॉइंट सिक्सटीन, ए आपका है seven point five six plus N minus one N nine upon hundred, ये चीज़ प्लस है वहाँ जाके माइनस, तो इलेवन पॉइंट सिक्सटीन में से सेवन पॉइंट फाइव सिक्स को माइनस करेंगे जीरो, यहाँ पर है जीरो, यहाँ पर इलेवन, इलेवन में से फाइव गए सिक्स, टेन में सेवन गए थ्री, तो यहाँ पर आपका कितना गया थ्री पॉइंट सिक्स। तो three point six is equal to N minus one into nine upon hundred.
पॉइंट मूव करने नीचे आपका टेन, जीरो से जीरो कैंसिल आउट, टेन वहाँ पर मल्टीप्लाई, नाइन यहाँ पर मल्टीप्लाई, वहाँ जाके divide is equal to N minus one, nine four जा थर्टी सिक्स फोर्टी, तो एन आपका कितना आ गया फोर्टी वन। तो मतलब फोर्टी वन वीक्स उसको लगेंगे इतना डिस्टेंस अचीव करने में। तो ये हो गया हमारा इस पार्ट का सोल्यूशन। पार्ट नंबर थर्ड देखिए, how many throw did she do during the entire camp of fifteen days. मतलब टोटल फिफ्टीन डेज में उसने कितने थ्रो करे, टोटल इसने कितने थ्रो करे तो वो आपको निकालना है, मतलब सम निकालना है यहाँ पर। तो यहाँ पर आपको ए कितना दे रखा है फोर्टी, डी आपको दे रखा है ट्वेल्व और एन आपको कितना दे रखा है फिफ्टीन। तो डायरेक्टली फॉर्मूला पुटअप करके वैल्यू को फाइंड आउट करेंगे। ए आपको दे रखा है फोर्टी, डी आपने लिखा ट्वेल्व, एन आपको दे रखा है फिफ्टीन डेज, यहाँ पर आपको निकालना है एस एन। तो आपको पता है कि एस एन का फॉर्मूला क्या होता है, N upon two, two A plus N minus one D. N की वैल्यू कितनी है fifteen by two, two multiply by forty plus fifteen minus one into twelve, fifteen upon two, two आपने कॉमन लिया तो अंदर बचा आपका forty plus six into fourteen, two से टू कैंसिल आउट, तो fifteen multiply by forty plus six four जा ट्वेंटी फोर, एट एटी फोर, तो fifteen multiply by one twenty four, तो आपका बनेगा फाइव फोर जा ट्वेंटी, फाइव टू जा टेन ट्वेल्व, फाइव वन जा फाइव सिक्स, फोर टू वन, तो जीरो सिक्स एट वन, तो मतलब वन एट सिक्स जीरो वो क्या करेंगे टोटल थ्रो लगाएंगे इंटायर डेज में, फिफ्टीन डेज में। तो ये हो गया हमारा इस क्वेश्चन का solution. Question number thirty seven, Tharuna was thrilled to know that the football tournament is fixed with a monthly time frame from twenty to twenty August and for the first time in the FIFA Women World Cup history, two nation host in ten venue. Her father felt that the game can be understood if the position of the player is represented as point on a coordinate plane. तो अगर आप फिगर को ध्यान से देखोगे तो ये आपका एक फुटबॉल टूर्नामेंट है और ये आपकी केस स्टडी बेस्ड है कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री पर। तो यहाँ पर हम डिस्टेंस फार्मूला, सेक्शन फार्मूला और मिड पॉइंट फार्मूला को यूज़ करते हुए क्वेश्चन को कंप्लीट करेंगे। तो यहाँ पर अगर आप फर्स्ट क्वेश्चन को देखो तो at an instance the midfielder and forward form a parallelogram, जैसे लाइक यहाँ पर A B C D. Find the position of the central midfielder D if the position of the other player who form the parallelogram are A one comma two, B four comma three and C six comma six. अगर आप फिगर को ध्यान से रखोगे तो ए बी सी डी आपको क्या दे रखा है, पैरेललोग्राम दे रखा है। आपको बताया कि एक पैरेललोग्राम के जो डायगोनल्स होते हैं वो बाइसेक्ट ईच अदर होते हैं, तो ओ पर वो हमारा क्या होता है, मिड पॉइंट होता है बी डी का और वो मिड पॉइंट होता है हमारा ए सी का। तो यहाँ पर आपको डी के कोऑर्डिनेट्स फाइंड आउट करने हैं, तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं the mid point of coordinate A C बराबर है mid point of coordinates of B D. और यहाँ पर अगर ये मिड पॉइंट है तो मतलब यहाँ पर हमारा मिड पॉइंट फॉर्मूला यूज होगा। और आपको पता है कि मिड पॉइंट फॉर्मूला क्या होता है, X one plus X two divided by two और Y one plus Y two divided by two. इसी फॉर्मूले को यूज़ करेंगे। तो अगर हम ए सी के कोऑर्डिनेट्स को देखें तो six plus one divided by two, six plus two divided by two, और अगर हम बी डी के कोऑर्डिनेट देखें तो four plus x by two और three plus y by two. अब ये आपका एल एच एस, ये आपका आर एच एस है, तो हम एक्स और वाई वाले कोऑर्डिनेट्स को रिलेट करेंगे तो आपको बनेगा six plus one by two बराबर है four plus x upon two, two से टू कैंसिल आउट, तो सेवन बराबर है फोर प्लस एक्स, तो एक्स की वैल्यू क्या बन गई, थ्री निकल गई। Six plus two by two बराबर है y plus three by two, two से टू कैंसिल आउट, तो एट बराबर है वाई प्लस थ्री, तो वाई आपका कितना आ गया, फाइव आ गया। तो मतलब डी के जो कोऑर्डिनेट्स थे वो क्या थे, थ्री कोमा फाइव थे। तो ये हो गया हमारा इस क्वेश्चन का सोल्यूशन। क्वेश्चन नंबर टू देखिए, check if the goalkeeper G minus three comma five, sweeper H three comma one and wing back K zero comma three fall on a same straight line. Second part में आपको ये प्रूव करना है कि ये तीनों पॉइंट्स क्या एक ही स्ट्रेट लाइन में है नहीं। स्ट्रेट लाइन मतलब these points are collinear और नॉट। और आपको पता है कि कोलिनियर्स क्या होता है, किसी भी दो पॉइंट्स का डिस्टेंस बराबर होगा थर्ड के डिस्टेंस के। तो यहाँ पर हम उसी को कैलकुलेट करेंगे। तो सबसे पहले हम जी एच के डिस्टेंस को फाइंड आउट करते हैं बाय यूजिंग डिस्टेंस फॉर्मूला। आपको पता है कि डिस्टेंस फॉर्मूला क्या होता है, X two minus X one का whole square plus Y two minus Y one का होल स्क्वायर। तो यहाँ पर हमारा एक्स टू कितना है, थ्री, तो three minus minus plus three का whole square plus one minus five का होल स्क्वायर, तो ये आपका बन गया three plus three six, six का square thirty six plus sixteen, तो ये आपका कितना निकल गया फिफ्टी टू। और फिफ्टी टू को हम लिख सकते हैं two into two into thirteen, तो ये आपका बन गया टू रूट थर्टीन। अब हम निकालेंगे एच के, तो जीरो माइनस थ्री का whole square plus three minus one का होल स्क्वायर, थ्री का स्क्वायर होगा नाइन प्लस फोर, तो ये आपका कितना आ गया रूट थर्टीन। अब हम निकालेंगे जी के, zero minus minus plus three का whole square plus three minus five का होल स्क्वायर, तो ये आपका निकल गया nine plus four that is equal to root thirteen. अगर आप ध्यान से देखोगे तो इन दोनों को अगर मैं ऐड करूँगा तो इसके बराबर आ रहा है, तो मतलब यहाँ पर आप लिख सकते हो कि जी के प्लस एच के बराबर है जी एच, तो इस कंडीशन को फुलफिल कर रहा है। तो यहाँ पर आप लिखोगे yes G H K lie on the same line. तो ये हो गया हमारा सेकंड पार्ट का सोल्यूशन। क्वेश्चन नंबर टू का और पार्ट देखिए, check if the full back J five comma minus three and the centre back I minus four comma six are equidistance from forward C zero comma one and if C is the mid point of I J. Part number two का और पार्ट देखिए, जहाँ पर आपको दो पॉइंट दे रखे हैं, J five comma minus three, I दे रखे हैं माइनस फोर कॉमा सिक्स। वो आपको क्वेश्चन में ये कह रहा है कि क्या ये दोनों पॉइंट्स क्या इक्विडिस्टेंस है from C point zero comma one. सबसे पहले आपको ये प्रूव करना है, देन उसके बाद ये प्रूव करना है कि क्या C is the mid point of I J. तो यहाँ पर हम सबसे पहले सी आपका पॉइंट दे रखा है जीरो कॉमा वन और इक्विडिस्टेंस के लिए जे आपको दे रखा है फाइव कोमा माइनस थ्री और आई आपको दे रखा है minus four comma six. Equidistance के लिए हम डिस्टेंस फाइंड आउट करेंगे, तो यहाँ पर आप लिखोगे सी जे बराबर है जीरो माइनस फाइव का whole square plus one minus minus plus three का होल स्क्वायर, तो फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव प्लस सिक्सटीन, तो ये आपका कितना आ गया रूट फोर्टी वन। अब हम निकालेंगे C I that is equal to four का स्क्वायर प्लस फाइव का स्क्वायर, तो ये भी आपका कितना आ गया रूट फोर्टी वन। तो ये आपके बराबर है, तो यहाँ पर आप लिखोगे yes they are equidistance. Second आपको प्रूव करना है कि C is the mid point of I J और नॉट। तो जे आपको दे रखा है फाइव कॉमा माइनस थ्री और आई आपको दे रखा है माइनस फोर कॉमा सिक्स। अगर मैं इसका मिड पॉइंट निकालूँ, मिड पॉइंट निकालते तो क्या लिखूंगा five minus four by two comma minus three plus six upon two, तो ये आपका निकल गया वन बाई टू और ये आपका निकल गया थ्री बाई टू। अगर आप ध्यान से देखो क्या ये मिड पॉइंट इसके बराबर आ रहे हैं सी के कोऑर्डिनेट्स के, क्योंकि सी तो यहाँ पर दे रखे हैं जीरो कॉमा वन और यहाँ पर इसका मिड पॉइंट आ रहा है हाफ और थ्री बाई टू, तो मतलब सी इसका मिड पॉइंट नहीं होगा। तो यहाँ पर लिखोगे no C is not the mid point of I J. तो मतलब एक कंडीशन फुलफिल कर रहा है बट दूसरी फुलफिल नहीं कर रहा, तो ये हो गया हमारा सेकंड पार्ट का solution. Part number third, question number third देखिए। If defensive midfielder A one comma four, attacking midfielder B two comma minus three and striker E A B lie on the same straight line and B is the equidistance from A and E, find the position of E. Question number third में आपको क्या कह रहा है कि अगर ए के कोऑर्डिनेट दे रखे हैं वन कॉमा फोर, ई आपको दे रखा है ए कॉमा बी और बी आपको दे रखा है टू कॉमा माइनस थ्री और बी क्या है इक्विडिस्टेंस है फ्रॉम ए और ई, तो मतलब बी हमारा क्या कहलाएगा, मिड पॉइंट कहलाएगा, क्योंकि both are equidistance to each other. तो यहाँ पर अगर सपोज ये एक्स वन है, ये वाई वन है, ये कैपिटल एक्स और ये कैपिटल वाई है और ये आपका एक्स टू और ये वाई टू है, तो कैपिटल एक्स कैसे निकला हुआ, एक्स वन में एक्स टू को ऐड करूँगा, डिवाइड बाय टू करूँगा। कैपिटल एक्स कितना है टू, एक्स वन कितना है वन, एक्स टू कितना है ए बाय टू, तो four is equal to one plus A, तो ए आपका कितना आ गया थ्री आ गया। Capital Y is equal to Y one plus Y two by two, capital Y आपको कितना दे रखा है माइनस थ्री, वाई वन आपको कितना है फोर प्लस बी अपॉन टू, तो minus six is equal to four plus B, तो बी आपका कितना आ गया माइनस टेन आ गया। तो मतलब ई के कोऑर्डिनेट्स क्या होंगे थ्री कॉमा माइनस टेन। तो ये हो गया हमारा इस क्वेश्चन का solution. Question number thirty eight, one evening Kaushik was in a park, children were playing cricket, birds were singing on a nearby tree of height eighty metre. He observe a bird on the tree at an angle of elevation of forty five degree. अगर वो यहाँ पर था तो उसने सबसे पहले बर्ड को देखा at angle of forty five degree. When a sixer were hit, a ball flew through the tree frightening the bird to fly away. जैसे यहाँ से एक, जैसे ही चिल्ड्रन ने सिक्स मारा तो बॉल यहाँ पर गई, तो जैसे ही बॉल यहाँ गई तो बर्ड यहाँ से उड़ के यहाँ चली गई और दो सेकंड के बाद यहाँ गई तो ऑब्जर्वर ने यहाँ से देखा तो at angle of thirty degree and the ball flying toward him at the same height at angle of elevation of sixty degree.
तो at what distance from the foot of the tree was he observing the bird sitting on the tree. तो मतलब यहाँ से अगर वो उसको ऑब्जर्व कर रहा है तो यहाँ से लेके यहाँ तक का डिस्टेंस कितना होगा, बिकॉज ये इसका फुट ऑफ द ट्री होगा और ये उसका टॉप होगा। तो अगर ये यहाँ से उसको ऑब्जर्व कर रहा है तो यहाँ से लेके यहाँ तक का डिस्टेंस कितना होगा, ये आपको कैलकुलेट करना है। तो अगर हम फिगर में देखें तो यहाँ पर आपको सी बी कैलकुलेट करना है और ओ बी आपको कितना गिवन है, 80 मीटर, और आपको कैलकुलेट करना है सी बी। तो in triangle O B C, O B upon B C किसके बराबर होगा, टेन फोर्टी फाइव डिग्री के, बिकॉज पंडित बद्री प्रसाद हरर बोले ओ बी आपको दे रखा है 80, बी सी आपको कैलकुलेट करना है, बराबर है 1, तो बी सी आपका कितना आ गया 80 मीटर। तो ये हो गया हमारा फर्स्ट पार्ट का सोल्यूशन। सेकंड पार्ट देखिए, how far did the bird flying in the mention time, मतलब यहाँ से लेके यहाँ तक कितनी दूरी पे गई, क्योंकि 2 सेकंड के बाद वो यहाँ से यहाँ मूव कर गई, तो मतलब यहाँ पर आपको ए डी फाइंड आउट करना है, ए डी मतलब बी ई फाइंड आउट करना है आपको। सेकंड पार्ट होके देखेंगे तो बर्ड हमारा ओ से ओ डैश चला गया, तो मतलब at angle of 30 degree. तो in triangle O dash C E, O dash E upon C E किसके बराबर होगा, टेन थर्टी डिग्री के। ओ डैश ई कितना हमारा 80, सी ई आपको नहीं पता, बराबर है वन बाई रूट थ्री, तो सी ई आपका कितना आ गया eighty root three metre. But यहाँ पर आपको कैलकुलेट करना है बी ई, क्योंकि यहाँ से यहाँ तक कितना मूव किया, मतलब बी ई आपको कैलकुलेट करना है। अब बी ई कैसे बना होगा, जब मैं सी ई में से सी बी को माइनस करूँगा और सी ई आपने अभी निकाला एटी रूट थ्री और सी बी आपने फर्स्ट पार्ट में निकाला 80 मीटर, दोनों में से 80 कॉमन आ रहा है तो अंदर आपका क्या बचा root three minus one metre. तो ये हो गया हमारा सेकंड पार्ट का सोल्यूशन। क्वेश्चन नंबर 2 का और पार्ट देखिए, after hitting the tree how far did the ball travel in the sky when Kaushik saw the ball. Ball आपकी हिट कैसे हुई, जब यहाँ से वहाँ बॉल सिक्सर गया तो यहाँ से वहाँ जाएगा, तो मतलब एफ से लेके ओ पे जाना पड़ेगा। तो मतलब पहले हम सी जी को कैलकुलेट करेंगे और देन आपको ये कैलकुलेट करना है, क्योंकि बॉल यहाँ से यहाँ जा रही है, क्योंकि यहाँ से यहाँ जाएगी तभी तो उसने बोला after hitting the tree how far did the ball travel in the sky when Kaushik saw the ball. तो यहाँ पर आपको एफ से ए तक का डिस्टेंस यहाँ पर एक्चुअल में आपको कैलकुलेट करना है। तो सबसे पहले फिगर में सी जी को फाइंड आउट करेंगे, बिकॉज ये एंगल आपको कितना दे रखा है 60 डिग्री। तो in triangle C F G, F G upon C G बराबर होगा टेन सिक्सटी डिग्री के। एफ जी आपको दे रखा है 80, सी जी आपको नहीं पता और टेन सिक्सटी आपको दे रखा है रूट थ्री। तो सी जी आपका कितना आ गया eighty root three by three. ये तो आपका निकल गया सी जी, बट आपको कैलकुलेट करना है जी बी। अब जी बी कैसे बनेगा, जब मैं सी बी में से सी जी को क्या करूँगा माइनस, सी बी आप फर्स्ट पार्ट पे निकाल चुके हो तो 80 minus of eighty root three by three, LCM लेंगे तो आपका बनेगा Two forty minus eighty root three by three. Eighty common आ रहा है तो अंदर आपका क्या बच गया, three minus root three upon three. तो ये हो गया हमारा इस क्वेश्चन का सोल्यूशन। क्वेश्चन नंबर थर्ड देखिए, what is the speed of the bird in metre per minute if he had flown twenty root three plus one metre. यहाँ पर आपको स्पीड ऑफ द बर्ड निकालना है मीटर पर मिनट। टाइम आपको दे रखा है टू सेकेंड, डिस्टेंस आपको ये दे रखा है। आपको पता है कि स्पीड क्या होती है, डिस्टेंस अपॉन टाइम। डिस्टेंस आपको गिवन है twenty root three plus one upon two, और ये आपका निकला मीटर पर सेकेंड, बट आपको निकालना है मीटर पर मिनट। तो ये आपका निकल गया ten root three plus one metre sec minute बनाओगे तो हमें क्या करना पड़ेगा, सिक्सटी से मल्टीप्लाई, तो आपका बन गया six hundred root three plus one metre per minute. Because आपको पता है कि वन मिनट में कितने सेकंड्स होंगे, सिक्सटी सेकेंड, और एक सेकंड में कितने मिनट होंगे, वन बाय सिक्सटी मिनट। तो जिस करके वो चीज़ कहाँ चलेगी ऊपर, और ये उससे मल्टीप्लाई हुआ तो कितना आ गया answer, six hundred root three plus one metre per minute. तो ये हो गया हमारा इस क्वेश्चन का सोल्यूशन।